हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं Saurabh Dubey Magnet Brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बहुत बढ़िया होंगे, बहुत ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी आपकी पढ़ाई। और जैसा कि आपको पता है, हम देख रहे हैं पाठ छह त्रिभुज, और आज की क्लास में हम देखने वाले हैं most important questions जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज की क्लास दोस्त बहुत ज़बरदस्त होने वाली है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन त्रिभुज चैप्टर के हम देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी और ज़रूरी बात चैनल के बारे में। जैसा कि आपको पता है, मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां हिंदी मीडियम विद्यार्थियों को मिलती है छठी से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेज, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती हैं केजी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज, वो भी दोस्त बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब कि इन क्लासेस को देखने के लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं करना पड़ता है। ये सारी क्लासेज यूट्यूब पर अवेलेबल हैं, इनको देखिए, इनसे सीखिए सारे क्वेश्चंस और अपने एग्जाम में ज़बरदस्त मार्क्स लाइए। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। और अपना बेहतरीन तैयारी करने के लिए दोस्त ई नोट्स और ई बुक्स को ग्रैब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो ये रहा प्रश्न संख्या एक। इसमें बात हो रही है चित्र में डीई समांतर है एसी के और डीएफ समांतर है एई के, तो आपको ये सिद्ध करना है। मैंने क्या सिखाया था, जो समांतर है उसको पकड़ो, जो समांतर है दोस्त उसको पकड़ लो। तो सबसे पहले डीई और एसी की बात करेंगे। ये रहा डीई और ये रहा आपका एसी, इन दोनों को पकड़ लिया। अब इन दोनों को देखो और बताओ कौन सा त्रिभुज बन रहा है। तो आप देख पा रहे होंगे ऐसा त्रिभुज आपको ढूंढना है जिसमें ये दोनों की दोनों भुजाएं आ रही हों। तो देख पा रहे होंगे कि ये वाला जो त्रिभुज है, देखो ये वाला जो त्रिभुज है, इसमें दोनों भुजाएं आ रही हैं। आ रही है बात समझ में? इसमें आपका एसी भी आ रहा है और डीई भी आ रहा है। हमने प्रमेय 6.1 में क्या पढ़ा था कि अगर कोई त्रिभुज है उसमें एक भुजा के समांतर दूसरी भुजा है, मान लो ये त्रिभुज का नाम एबीसी था और ये डीई है, तो डीई समांतर है बीसी के, तो थेल्स थ्योरम मतलब आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार क्या हो जाएगा, एडी बटे डीबी क्या हो जाएगा दोस्त, एडी बटे डीबी बराबर एई बटे ईसी, एई बटे ईसी। ये पहला रिजल्ट होता है आपका आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय। इसी का एक रिजल्ट और होता है, वो भी याद रखेंगे। कैसे, छोटे त्रिभुज का एडी ले लिया और पूरे बड़े त्रिभुज का एबी ले लिया। कैसे लिखा देखो एक बार ध्यान से इसको। इसका तो एडी ले लिया, यहाँ दो त्रिभुज दिख रहे हैं, एक ए डी ई छोटा वाला और एक ए बी सी बड़ा वाला। एक बार छोटे वाले त्रिभुज का एडी ले लिया, बड़े वाले त्रिभुज का ए बी ले लिया, और यहाँ पर छोटे वाले त्रिभुज का ए ई ले लिया और बड़े वाले त्रिभुज का क्या ले लिया दोस्त, ए सी ले लिया। तो ये दोनों ही बातें आप लिख सकते हैं। आ रही है बात समझ में? तो आइए यहां पर देखते हैं कि अगर ये वाला इसके समांतर है तो इसमें आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार हम लिख सकते हैं इतना बटे इतना, मतलब बीडी बटे एडी बराबर बीई बटे ईसी। आ रही है बात समझ में? तो आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय का प्रयोग करेंगे यहां पर और हम लिखेंगे कौन से त्रिभुज की बात हो रही है। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे त्रिभुज, कौन सा त्रिभुज है ये, बी ए सी में, त्रिभुज बी ए सी में कौन किसके समांतर है, कौन किसके पैरेलल है, डीई पैरेलल है एसी के, तो लिखेंगे डीई समांतर एसी। तो इसमें लगाएंगे आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय। कौन सा? आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय, समानुपातिकता प्रमेय। और इसको लगा के हम क्या लिख सकते हैं, जल्दी देखेंगे। इसको जब हम यूज करेंगे इसमें तो हम लिखेंगे, यहां से स्टार्ट करो, यहां से, क्योंकि ये दोनों समांतर हैं, ये दोनों समांतर हैं। यहां से स्टार्ट करेंगे तो बी डी बटे डी ए, क्या बी डी बटे डी ए बराबर यहां पे क्या है बी ई बटे ई सी, तो यहां पे लिख देंगे बी ई बटे ई सी और इसको हम बोल देंगे समीकरण संख्या एक। तो हमने अभी तक क्या देखा कि जो पहला समांतर वाला दिया है उसको पकड़ लिया और उसमें हमने क्या लगा दिया, थेल्स थ्योरम। इसका नाम थेल्स प्रमेय भी है या आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय, दोनों नाम से जानते हैं, दोनों नाम आपको याद भी रखना है। इसका काम तमाम हो चुका है। अब इसकी बारी आती है डी एफ और ए ई की। किसका बारी, किसका नंबर है अब, डी एफ और ए ई। तो ये रहा दोस्त डी एफ, ये रहा ए ई, ये दोनों समांतर हैं। कौन सा त्रिभुज घेरना पड़ेगा हमें, कौन सा त्रिभुज आएगा, तो देखो बड़ी वाली भुजा को पकड़ लो और यहां से ऐसे आ जाओ और यहां से ऐसे आ जाओ, बस मिल गया ना त्रिभुज। तो यहां पर लिखेंगे त्रिभुज बी ए ई में, त्रिभुज बी ए ई में जो काम आपने यहां पर किया है वही काम आपको ग्रीन वाले त्रिभुज में मतलब बी ए ई में करना होगा। तो आइए इसमें लगाते हैं फिर से आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय, ठीक है, शॉर्टकट में लिख दिया, समझ जाओगे ना। आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार क्या, फिर से बी को पकड़ो, फिर से बी को पकड़ो ग्रीन वाले में, तो हो जाएगा बी डी बटे ए डी, क्या हो जाएगा बी डी बटे डी ए बराबर, तो यहां पर लिख दिया बी डी बटे डी ए, तो यहां पर क्या हो जाएगा दोस्त बी एफ बटे एफ ई, बी एफ बटे एफ ई, और इसको हमने बना दिया समीकरण संख्या दो। कोई डाउट नहीं है, क्लियर है यहां तक। अब लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से, क्या लिखेंगे, समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से क्या हो जाएगा। यहां देखो, जब भी किसी भी समीकरण को हम तुलना करते हैं, अगर उसका बायां पक्ष बाएं पक्ष के बराबर है तो दायां पक्ष दाएं पक्ष के बराबर हो जाएगा। तो यहां देख सकते हैं आप कि यहां पर जो बी डी बटे डी ए यहां भी आ रहा है, बी डी बटे डी ए यहां भी आ रहा है, मतलब ये दोनों चीजें आपस में बराबर हैं, तो कहने का मतलब ये दोनों चीजें भी आपस में बराबर हो जाएंगी। तो इन दोनों को बराबर लिख देंगे, क्या बी ई बटे ई सी बीई बटे ई सी बराबर किसके हो जाएगा, बी एफ बटे एफ ई के। क्या यही सिद्ध करना था, क्या यही सिद्ध करना था, एक बार देखकर बताएंगे। ठीक है, तो सिद्ध करना था हमें बी एफ बटे एफ ई ये रहा और बी ई बटे ई सी ये रहा, तो ये दोस्त सिद्ध हो चुका है, लिख देंगे इति सिद्धम, हेंस प्रूव्ड। क्लियर है बातें, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक? ठीक है, तो ये अपना प्रश्न संख्या एक कंप्लीट हो गया। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और हम बढ़ रहे होंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, प्रश्न संख्या दो पर। तो आइए देखते हैं हम प्रश्न संख्या दो। ये रहा, चित्र में पी एस बटे एस क्यू बराबर पी टी बटे टी आर है और ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर हैं, तो सिद्ध कीजिए कि पी क्यू आर जो है वो एक समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु त्रिभुज ऐसा त्रिभुज होता है जिसमें दो भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो आपको यही सिद्ध करना है कि इस पी क्यू आर जो बड़ा वाला त्रिभुज दिख रहा है पी क्यू आर, इसकी दो भुजाएं आपस में क्या हैं, बराबर हैं, ऐसा आपको सिद्ध करना होगा। क्लियर है बातें? चलो ठीक है। तो यहां दिया है पी एस बटे एस क्यू, मतलब पी एस ये रहा बटे एस क्यू ये रहा, बराबर क्या दिया है, पी टी बटे टी आर, पी टी बटे टी आर। ये तो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है और दिया है कि ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर हैं, इतनी बात दिया हुआ है। क्लियर है बातें यहां तक? अब आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय तो आपको आता है जो हमने प्रश्न संख्या एक में लगाया, उसी का विलोम क्या कहता है आइए देखते हैं। उसी का विलोम फिर से मान लो एक त्रिभुज ए बी सी है और यहां एक इस लाइन है डी ई। अगर ऐसा दिया है कि ए डी बटे डी बी बराबर है ए ई बटे ई सी के, अगर ऐसा दिया है, ऐसा आपको पहले से ही दिया है, तो हम बोल क्या सकते हैं, हम आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के विलोम के अनुसार बोल सकते हैं कि ये दोनों रेखाएं डीई और बीसी आपस में क्या होंगी, समांतर होंगी, पैरेलल होंगी। दोनों प्रमेय आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। ncert में जो प्रमेय संख्या 6.1 और 6.2 है, बिल्कुल जबरदस्त तरीके से आना चाहिए। तो ये बात क्लियर है, ठीक है, कि अगर ये दिया है तो इसका रिजल्ट क्या होता है कि डीई जो है वो समांतर हो जाएगा किसके, बीसी के। यही वाला प्रमेय हम यहाँ पर यूज कर रहे होंगे। यहाँ पर हमें दिया है कि इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना, मतलब हम बोल सकते हैं कि एस टी और क्यू आर आपस में क्या होंगे, समांतर होंगे। एस टी और क्यू आर दोस्त आपस में क्या होंगे, समांतर होंगे। तो ये बातें हम लिखेंगे यहाँ पर। कैसे इसको स्टार्ट करेंगे ध्यान से देखिए, यहाँ पर लिखेंगे दिया है दिया है, क्या दिया है कि पी एस बटे एस क्यू बराबर है पी टी बटे टी आर के, पी टी बटे टी आर के, ये तो आपको दिया है। तो हम आधारभूत कौन से त्रिभुज की बात कर रहे हैं, त्रिभुज पी क्यू आर में, त्रिभुज पी क्यू आर में आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के विलोम के अनुसार, प्रमेय के विलोम के अनुसार, विलोम के अनुसार क्या हो जाएगा, जल्दी बताएंगे सभी दोस्त क्या हो जाएगा। तो आपने देखा कि त्रिभुज पी क्यू आर में इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना दिया है, तो हम लिख सकते हैं एस टी जो है वो समांतर हो जाएगा किसके, क्यू आर के। एस टी समांतर हो जाएगा किसके, क्यू आर के। कौन से प्रमेय के अनुसार, आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के विलोम के अनुसार, प्रमेय 6.2 के अनुसार। क्लियर है बातें यहां तक। अब हमने सिद्ध कर दिया कि ये वाली रेखा जो है एस टी वो क्यू आर के क्या है, समांतर है। क्यू आर के क्या है, समांतर है। अब जब ये दोनों समांतर होंगे तो आपको पता होना चाहिए कि ये संगत कोण आपस में बराबर हो जाएंगे। ये वाले संगत कोण आपस में क्या हो जाएंगे दोस्त, बराबर हो जाएंगे। तो हम लिख सकते हैं एंगल पी एस टी बराबर एंगल पी एस टी बराबर एंगल पी क्यू आर। क्यों बराबर लिख दिया, क्योंकि ये दोनों क्या हैं आपस में करस्पॉन्डिंग एंगल्स, संगत कोण, संगत कोण। तो संगत कोण यहां पर आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। क्लियर है बातें। इसको बना दिया समीकरण संख्या एक। हमने देख लिया कि ये वाला इसके बराबर हो चुका है, संगत कोण है। अब हमें ये भी दिया हुआ है यहां पर कि ये वाला जो है ना वो इसके भी बराबर है, ऐसा हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो लिखेंगे पी एस टी बराबर यही वाली बात जो दिया हुआ है क्वेश्चन में, पी आर क्यू, ये दिया है। ये क्या है दोस्त, दिया है, और इसको हम बोल देंगे क्या, समीकरण संख्या दो। अब समीकरण एक और दो को आप ध्यान से देखेंगे तो इधर भी पी एस टी, इधर भी पी एस टी, मतलब इधर वाली साइड अगर आपस में बराबर है तो इधर वाली साइड भी आपस में क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। तो लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से, एक और दो से जब देखेंगे तो यहां से आ जाएगा पी क्यू आर बराबर P R Q, angle P Q R बराबर एंगल पी आर क्यू। फिर से देखेंगे एक बार, एक और दो को आप ध्यान से देखेंगे तो ये वाली साइड PST यहां भी है, PST यहां भी है। जब ये वाली साइड बराबर है तो ये PQR और PRQ भी आपस में बराबर होगा, वही लिख दिया मैंने। मतलब हमने क्या सिद्ध कर दिया, हमने ये सिद्ध कर दिया है कि ये वाला जो कोण है वो इस कोण के क्या है, बराबर है। अगर मैं इस त्रिभुज को नीचे दोबारा बनाता हूं, PQR को, बीच वाली लाइन को भूल जाओ, अब PQR को मैं दोबारा बनाकर आपको दिखाऊं कि मैंने ये सिद्ध कर दिया है कि ये Q angle R angle के बराबर है। और आपको पता होगा कि जब दो कोण किसी त्रिभुज के बराबर होते हैं तो उनकी सम्मुख भुजाएं भी आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो PQR, इसके सामने कौन सी भुजा दिख रही है, PR, तो PR लिख दिया। और PRQ, इसके सामने कौन सी भुजा दिख रही है, PQ, तो PQ लिख दिया। रीजन क्या लिखेंगे, समान कोणों के सम्मुख भुजाएं भी आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं। लिखेंगे समान कोण के, समान कोणों के, कोणों के सम्मुख भुजाएं भी, सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। क्लियर है बातें, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक नहीं है। तो जब दो बराबर होती हैं, तो जब दोनों भुजाएं इस त्रिभुज की बराबर हो गईं, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि इसलिए, इसलिए त्रिभुज PQR एक समद्विबाहु त्रिभुज होगा, एक समद्विबाहु त्रिभुज आइसोसेलेस triangle होगा, एक समद्विबाहु त्रिभुज होगा। क्लियर है बात, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक नहीं है। समद्विबाहु त्रिभुज होगा। तो ये बेहतरीन तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। एक बार दोस्त इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और हम बढ़ रहे होंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन प्रश्न संख्या तीन की तरफ। तो आइए देखते हैं प्रश्न संख्या तीन में क्या बात की जा रही है। देखो, जिनको बेसिक कॉन्सेप्ट आता होगा उनके लिए सारे क्वेश्चंस बहुत आसान लग रहे होंगे, ठीक है। तो बिल्कुल समझेंगे, त्रिभुज एक ऐसा चैप्टर है जिसमें ज़्यादा प्रैक्टिस हमें करनी होती है। इसमें ऐसा भी होगा आपके साथ कि क्वेश्चन यहाँ पर पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा, लेकिन जैसे ही आप खुद से बैठेंगे करने, खुद से आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा। तो क्योंकि मैंने पहले ही बोला त्रिभुज चैप्टर प्रैक्टिस का चैप्टर है, इसमें बार-बार चीज़ों को करना पड़ेगा, आपको कई बार रिवाइज करना पड़ेगा, तब जाके आप बेहतरीन तरीके से इस चैप्टर पे अपनी कमांड बना पाएंगे। तो आइए देखते हैं प्रश्न संख्या तीन। चित्र में ए ओ बटे ओ सी बराबर बी ओ बटे ओ डी दिया है, ठीक है, और बराबर एक बटे तीन है। यदि डी सी का मान एक दशमलव पाँच है तो ए बी का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ध्यान से देखेंगे दिया क्या है। यहां दिया है ए ओ बटे ओ सी, मतलब एक इस त्रिभुज की भुजा बटे एक इस त्रिभुज की भुजा बराबर बी ओ बी ओ बटे ओ डी, फिर से एक इस त्रिभुज की भुजा बटे इस त्रिभुज की भुजा, मतलब दिखाना ये चाह रहा है कि दोनों त्रिभुज की भुजाएं, दो भुजाएं आपस में क्या हैं, समानुपाती हैं। दोनों त्रिभुज की दो भुजाएं, अगर तीनों भुजाएं समानुपाती होती, अगर ऐसा भी दिया होता कि इतना बटे इतना, अगर तीनों भुजाएं समानुपाती होती तो मैं बोल देता कि दोनों त्रिभुज क्या हैं, समरूप हैं। कौन सी क्राइटेरियन से, कौन सी कसौटी से, भुजा भुजा भुजा, ट्रिपल एस से। लेकिन यहाँ पर तो दो ही भुजा है सर, तब क्या करेंगे? तो इन दोनों भुजाओं के बीच का कोण देखो, इन दोनों भुजाओं के बीच का कोण क्या आपस में बराबर दिख रहा है? तो ये शीर्षाभिमुख कोण है, ये भी आपस में बराबर हैं। तीन चीजें मिल चुकी हैं, मतलब ये दोनों त्रिभुज आपस में कैसे त्रिभुज हैं, समरूप त्रिभुज हो जाएंगे। तो आइए इसको लिखते हैं, लिखेंगे त्रिभुज ए ओ बी तथा त्रिभुज सी ओ डी में, तथा त्रिभुज सी ओ डी में। सबसे पहले तो यही लिख लेंगे जो दिया हुआ है, ए ओ बटे ओ सी बराबर बी ओ बटे ओ डी बराबर, बराबर नहीं, एक बटे तीन लिखने की जरूरत नहीं है, हाँ बी ओ बटे ओ डी दिया है, दिया है ये तो। फिर लिखेंगे ये कोण, ये दोनों कोण आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, शीर्षाभिमुख कोण है ये, तो लिखेंगे एंगल ए ओ बी बराबर एंगल ए ओ बी बराबर एंगल सी ओ डी, शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख कोण। क्लियर है, ये दोनों कोण आपस में बराबर हो जाएंगे, तो ये दोनों त्रिभुज भी क्या हो जाएंगे, समरूप त्रिभुज हो जाएंगे। तो लिखेंगे त्रिभुज ए ओ बी समरूप हो जाएगा। अब देखो ए ओ के साथ ओ सी आना चाहिए, तो मैं सी ओ डी लिख देता हूं यहाँ पे, देखते हैं सही लिखा है कि नहीं। ए ओ के पास ओ सी या सी ओ आना चाहिए, तो ए ओ के पास सी ओ आ चुका है। बी ओ के साथ ओ डी आना चाहिए, तो बी ओ ये रहा, ओ डी ये रहा, बराबर आ रहा है। एंगल ओ, ओ की जगह पर ओ आना चाहिए, ओ की जगह पर ओ है, मतलब बिल्कुल सही लिखा हुआ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कौन सी कसौटी से ये दोनों समरूप हुए हैं दोस्त? तो ये एस ए एस कसौटी, समरूपता कसौटी से दोनों क्या हुए हैं, समरूप हुए हैं। एस ए एस समरूपता कसौटी। ncert में आपने अगर देखा होगा तो तीन कसौटियां दी हुई हैं। पहला भुजा, पहला तो आपको ट्रिपल ए दिया हुआ है, ट्रिपल ए मतलब कोण कोण कोण। उसके बाद आपको दिया हुआ है क्या, एस ए एस या ट्रिपल एस दिया होगा, भुजा भुजा भुजा, और सबसे लास्ट में दिया होगा भुजा कोण भुजा। तो ये तीन कसौटियां हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। क्लियर है बातें? ये दोनों त्रिभुज हमने क्या कर दिया, ये दोनों त्रिभुज हमने समरूप कर दिया। अब आगे, अब आगे क्या, जब दोनों त्रिभुज समरूप हैं तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात आपस में क्या हो जाता है, बराबर हो जाता है। तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात लिखेंगे ए ओ बटे ओ सी बराबर बी ओ बटे ओ डी बराबर पहला और लास्ट ए बी बटे सी डी। दो को उठा लो, इन दोनों को उठा लो। बी ओ बटे ओ डी का मान आप देख सकते हैं कितना है, एक बटे तीन। बी ओ बटे ओ डी की जगह पर लिख दिया एक बटे तीन। ए बी का मान ज्ञात करना है तो ए बी को ए बी रहने दो। सी डी का मान आपको पता है, सी डी का मान है एक दशमलव पाँच। ये एक दशमलव पाँच दोस्त यहाँ पर आएगा तो एक दशमलव पाँच बटे तीन बराबर ए बी हो जाएगा। मतलब ए बी का जो मान आ रहा है वो आएगा शून्य दशमलव पाँच। तो ए बी कितना हो जाएगा, शून्य दशमलव पाँच सेंटीमीटर। आ रही है बात समझ में? ए बी कितना हो जाएगा दोस्त, शून्य दशमलव पाँच सेंटीमीटर। कोई दिक्कत वाली बात यहां तक? तो ये आसान क्वेश्चन था। आपको करना क्या था, आपको दोनों त्रिभुज समरूप करके दिखाना था भुजाओं का अनुपात। भुजाओं का अनुपात दिखा दिया, एक भुजा पता ही है, इसका मान तो पता था एक बटे तीन, ए बी निकालना था, सी डी आपको पता है एक दशमलव पाँच, बस निकाल दिया ए बी, आ जाएगा ए बी। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ रहे होंगे हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, प्रश्न संख्या चार की तरफ। तो देखते हैं प्रश्न संख्या चार में क्या बातें हो रही हैं। सिद्ध कीजिए कि एक त्रिभुज की दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है। तो एक त्रिभुज है, ये जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूं सब आपके बोर्ड में आए हुए क्वेश्चंस हैं दोस्त, तो हल्के में मत लेना किसी भी क्वेश्चन को। एक त्रिभुज है एबीसी, तो बोल रहा है इसमें से दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर होगी। तो इसमें से दो भुजाएं पकड़ लिया मैंने, ए बी और ए सी, और इनका मध्य बिंदु ले लिया जिसको मैंने बोल दिया डी ई, और इनको मिला दिया। तो हमें सिद्ध ये करना है कि डी ई जो है वो समांतर है किसके, बी सी के। मतलब दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा जो है वो तीसरी भुजा के समांतर होगी। मतलब हमें सिद्ध करना है जो डी ई है वो बी सी के क्या हो जाएगा, समांतर हो जाएगा। कैसे करेंगे आइए देखते हैं। तो यहां पर हम लिख सकते हैं कि ए डी बराबर डी बी होगा। क्या इसमें कोई डाउट है कि ए डी और डी बी आपस में बराबर होंगे? अरे भाई डी इसका मध्य बिंदु है, डी जो है वो ए बी का मध्य बिंदु है, तो ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। इसी प्रकार से ई जो है वो ए सी का मध्य बिंदु है, तो ए ई और ई सी भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। ए ई और ई सी भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। अब अगर डी बी को मैं इधर ले आता हूं, मतलब ए डी बटे डी बी करता हूं, तो यहां पर वन बचता है। ऐसे ही जब यहां पर ए ई बटे ई सी करता हूं तो यहां भी क्या बचता है, वन बचता है। अब आप देख सकते हैं इन दोनों समीकरणों में राइट हैंड साइड वन है, मतलब ये वाला पार्ट आपस में बराबर है तो ये वाला पार्ट आपस में बराबर हो जाएगा। तो मतलब ए डी बटे डी बी जो है वो ए ई बटे ई सी के बराबर हो जाएगा।
ए ई बटे ई सी के बराबर हो जाएगा। कोई दिक्कत यहां तक बताओ एक बार, समझ में आ गया कि इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना। और जही जब भी ऐसा होगा कि इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना, तो हम आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के विलोम के अनुसार क्या बोल सकते हैं, प्रमेय के विलोम के अनुसार, जल्दी बताएंगे दोस्त, विलोम के अनुसार क्या बोल सकते हैं यहाँ पर। तो आपको पता है कि जब भी किसी त्रिभुज में इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना होता है तो ये दोनों रेखाएं आपस में समांतर रेखाएं होती हैं, मतलब डीई जो है वो समांतर हो जाएगा किसके, बीसी के। डीई किसके समांतर हो जाएगा दोस्त, बीसी के समांतर हो जाएगा। कोई दिक्कत वाली बात, सब कुछ क्लियर है। तो यही हमें सिद्ध करना था कि इन दोनों बिंदुओं के मध्य, इन दोनों मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा जो डीई है वो बीसी के समांतर हो जाएगी, तो वही लिख दिया गया है डीई समांतर बीसी। समझ में आ रही हैं चीजें, आसान भी हैं, और जिनका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, जो ncert बहुत ढंग से करके आया होगा, उसको तो कहीं से कहीं तक दिक्कत नहीं आने वाली है। तो आइए बढ़ते हैं आगे, एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसका और हम देख रहे होंगे अपना प्रश्न संख्या पांच। तो बात होगी प्रश्न संख्या पांच की। चित्र में डीई समांतर बीसी है, पकड़ लो इसको, डीई ये रहा, बीसी ये रहा, ये दोनों आपस में समांतर हैं, ठीक है। सबकी लंबाई दी हुई है, आपसे क्या पूछा जा रहा है, भुजा एडी की लंबाई, तो एडी को मैंने x मान लिया, क्लियर। अब आपने देखा कि त्रिभुज एबीसी में डीई समांतर है बीसी के, जब डीई समांतर हो जाएगा बीसी के तो हम आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार, आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार क्या लिख सकते हैं, यहां पर हम बोल सकते हैं कि इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना, आसान है, है ना। तो लिखेंगे एडी बटे डीबी बराबर एई बटे ईसी। सबका मान रख देंगे, एडी का मान x है, बीडी का मान दस दशमलव आठ है, एई का मान दो दशमलव सात है और आठ दशमलव एक है किसका मान, ईसी का मान। क्लियर है बातें। अब देखो ध्यान से, इस दस दशमलव आठ को उधर भेज दो तो हो जाएगा x बराबर दो दशमलव सात गुणे दस दशमलव आठ, यहाँ भाग हो रहा है ऊपर जाके गुणा हो जाएगा, बटे आठ दशमलव एक, सत्ताईस तिया इक्यासी और तीन से जब इसको कट करेंगे तो थ्री पॉइंट सिक्स, तो x का मान दोस्त कितना आ जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर।
बताओ कोई दिक्कत? तो ऐसे आसान सवाल आपके एग्जाम में बार-बार आते रहते हैं। इन सवालों पे बेहतरीन कमांड होना चाहिए आपका। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ रहे होंगे हम आगे प्रश्न संख्या छह की तरफ। प्रश्न संख्या छह में दिया है चित्र में यदि ए ओ बटे, ऐसा क्वेश्चन तो हमने कर लिया है, ठीक है, इसको स्किप करते हैं, आगे बढ़ते हैं। एक समद्विबाहु त्रिभुज पी क्यू आर में यदि क्यू, एंगल क्यू का मान 90 अंश है तो सिद्ध करना है पी आर स्क्वायर बराबर टू पी क्यू स्क्वायर। तो कभी-कभी क्या होता है, नाइन्थ क्लास के भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, तो नाइन्थ क्लास के भी जो त्रिभुज चैप्टर है उसको जरूर देख लेना। नाइन्थ क्लास का भी त्रिभुज चैप्टर आपको बढ़िया तरीके से करके जाना पड़ेगा, है ना। नाइन्थ क्लास का अक्सर चैप्टर देखा, अक्सर क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं टेंथ के बोर्ड एग्जाम में, तो नाइन्थ क्लास का भी पूरा चैप्टर आपको करके जाना है। एक समद्विबाहु त्रिभुज है पी क्यू आर और क्यू पर 90 अंश है, तो ये रहा पी क्यू आर, क्यू पर 90 अंश है, तो यहाँ पर 90 अंश का मान, 90 अंश का कोण बना दिया, ठीक है। आगे तो सिद्ध करना है ये, क्लियर है। ये समद्विबाहु त्रिभुज है, मतलब ये दोनों भुजाएं बराबर हैं। ये कैसे पता चला मुझे कि यही दोनों भुजाएं बराबर हैं, ये दोनों क्यों नहीं बराबर हैं? क्योंकि दोस्त जो कर्ण होता है, जो हाइपोटेनियस होता है 90 अंश के सामने वाला, 90 अंश के जस्ट सामने वाला, ये सबसे बड़ी भुजा होती है। तो ये तो सबसे बड़ी है, मतलब ये दोनों कहीं ना कहीं आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो ये समद्विबाहु त्रिभुज है, इसमें पी क्यू बराबर क्यू आर है। अब इसमें आप पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, पी आर का स्क्वायर बराबर पी आर का स्क्वायर बराबर पी क्यू स्क्वायर धन क्यू आर स्क्वायर। ये तो सबको आता है ना कि बड़ी भुजा का जो वर्ग होता है वो दोनों छोटी भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है। तो बस हो गया अपना काम, पी आर स्क्वायर बराबर पी क्यू स्क्वायर को ऐसे ही लिख लो और क्यू आर की जगह पर भी क्या लिख दो, पी क्यू लिख दो। क्यू आर की जगह पर भी क्या लिख दो, पी क्यू। तो ये क्या आ गया, पी आर स्क्वायर बराबर दो बार पी क्यू स्क्वायर। ये सिद्ध हो चुका है, ये दोस्त सिद्ध हो चुका है, यही आपको सिद्ध करना था। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था। तो अब बात करेंगे हम प्रश्न संख्या आठ की। आठ में बोल रहा है दिए गए चित्र में यदि कोण एक बराबर कोण दो तथा कोण तीन बराबर कोण चार है तो सिद्ध करना है P T into Q R equal to P R into S T. क्या दिया है एक बार ध्यान से देखेंगे। Angle one is equal to angle two, ये वाला कोण इस कोण के बराबर है और ये जो कोण तीन है वो कोण चार के बराबर है। ध्यान से देखेंगे, अच्छा क्वेश्चन है और इस तरह का क्वेश्चन आपने नाइन्थ क्लास में भी कर लिया है। ये नाइन्थ का क्ला-, नाइन्थ का क्वेश्चन नहीं है, टेंथ का ही है, लेकिन इस कॉन्सेप्ट पे आपने क्वेश्चन कहाँ पर कर लिया है, नाइन्थ क्लास में कर लिया है। तो ध्यान से देखेंगे, बिल्कुल जबरदस्त क्वेश्चन है ये, होना भी चाहिए आपसे। आइए देखते हैं, इसको डील करते हैं। तो आपको सिद्ध क्या करना है उस हिसाब से आप चूज करेंगे कि triangles त्रिभुज कौन-कौन से लेने हैं। सबसे पहले बात हो रही है P T Q R. P T कहाँ गया? पी टी ये रहा। ये किस त्रिभुज का पार्ट है? तो ये कहीं ना कहीं त्रिभुज पी एस टी का पार्ट है। मतलब एक त्रिभुज तो आपको मिल चुका है कि एक त्रिभुज हमें लेना पड़ेगा, कौन सा? पी एस टी। उसके बाद क्यू आर आ रहा है। अब क्यू आर जो है वो किस त्रिभुज का पार्ट है? तो क्यू आर जो है ये आ रहा, ये किस त्रिभुज में आ रहा है? तो ये आ रहा है पी क्यू आर में। तो आपको दोनों त्रिभुज मिल चुके हैं। इन दोनों ही त्रिभुज को आपको समरूप सिद्ध करना पड़ेगा, ये चीज अपने आप सिद्ध हो जाएगी। मतलब पूरा दिमाग आपको लगाना है कि इन दोनों को समरूप कैसे सिद्ध किया जाए। अगर ग्रीन वाले त्रिभुज का कोई भी दो कोण येलो वाले त्रिभुज के किसी भी दो कोण के बराबर आपने सिद्ध कर दिया तो ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप हो जाएंगे। लेकिन करेंगे कैसे, बात तो ये है सर, एक तो दिख रहा है, एक तो ये वाला दिख रहा है कि इसका ये जो फोर है एंगल फोर वो एंगल थ्री के बराबर है, तो ये दोनों तो बराबर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब किसी को ये लग रहा होगा कि सर एंगल वन एंगल टू के बराबर है, लेकिन प्रॉब्लम है यहाँ पे। प्रॉब्लम क्या है कि एंगल वन, एंगल वन जो आपको दिख रहा है बस इतना सा, बस इतना सा, ये क्या पी एस टी में आ रहा है? क्या पूरे के पूरे ग्रीन में आ रहा है? क्या ये पूरा एंगल आ रहा है? पूरा एंगल आना चाहिए ना, पूरा यहां से लेके यहां तक, जो नहीं आ रहा है। एंगल वन बस यहां से यहां तक है, ध्यान से देखो, बस इतना सा है, यहां से लेके यहां तक, बस हमें तो पूरा चाहिए। और यही प्रॉब्लम येलो वाले पार्ट में भी हो रहा है, एंगल टू के साथ भी हो रहा है। एंगल टू बस यहां से यहां तक है, हमें तो यहां से यहां तक पूरा चाहिए था। अच्छा, दोनों में कमी जो है ना वो इतने ही पार्ट की कमी है दोनों तरफ। दोनों तरफ जो कमी आपको दिख रही है, दोनों तरफ दोस्त जो कमी दिख रही है वो इतने पार्ट की कमी दिख रही है, बस इतने पार्ट की कमी दिख रही है। देखो, अगर इस छोटे वाले जो हरा सा पार्ट दिख रहा है एंगल वन, इतने को अगर ये मिल जाए रेड वाला पार्ट तो इसका काम हो जाएगा। और येलो वाले को भी, कोण दो को भी अगर इतना रेड वाला पार्ट मिल जाए इसका भी काम हो जाएगा। आइए करके देखते हैं कैसे इसको हम डील करते हैं। जो स्टूडेंट क्लास नाइन्थ में बहुत बढ़िया से ncert किए होंगे, ncert की प्रश्नावली में आपको इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिले थे, कहां पर? क्लास नाइन्थ में, ठीक है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं, समझते हैं। तो लिखेंगे, ये तो आपको पता चल गया ना कौन कौन सा त्रिभुज लेना है, तो लिखेंगे त्रिभुज पी एस टी और त्रिभुज पी क्यू आर में, दोनों त्रिभुज का नाम लिख दिया यहाँ पर। इन्हीं दोनों त्रिभुज की बात हो रही है। इन दोनों त्रिभुज में क्या करने वाले हैं हम, सबसे पहले तो आप ये लिखेंगे एंगल वन बराबर एंगल टू है। ये तो पता है हमें कि इसका ये छोटा सा पार्ट है एंगल वन जो आपको यहां से यहां तक दिख रहा होगा, वो एंगल टू मतलब इतने के बराबर है, छोटा छोटा वाला पार्ट इतना, बस इतना सा यहां, इतना सा यहां, ये दोनों आपस में बराबर हैं। जिसकी कमी है, जो रेड कलर से मैंने सर्कल किया यहां पर, जिसकी कमी है उसको दोनों तरफ जोड़ दो। दोनों तरफ कोई भी बराबर चीज जोड़ी जा सकती है, घटाई जा सकती है, गुणा की जा सकती है और भाग की जा सकती है किसी भी समीकरण में। तो ये एक समीकरण दिख रहा है आपको, दोनों तरफ बराबर चीज जोड़ सकते हैं। तो ये रेड वाला पार्ट दोनों तरफ जोड़ेंगे। रेड वाले पार्ट का नाम बताना, ये कौन सा कोण है, क्यू पी टी दिख रहा है, क्यू पी टी। तो दोनों तरफ क्यू पी टी जोड़ने पर, दोनों तरफ क्यू पी टी जोड़ने पर क्या हो जाएगा, जोड़ने पर angle one plus angle Q P T बराबर angle two plus angle Q P T. जब आप एंगल वन में, जब दोस्त आप एंगल वन में क्यू पी टी देते हो, एंगल वन में क्यू पी टी मतलब इसको देते हो, तो ये आपको पूरा मिल जाता है यहां से लेके यहां तक। इसका नाम बताना, तो इसका नाम हो जाएगा एस पी टी। क्या हो जाएगा, एस पी टी बन गया ये, मतलब ये पूरा का पूरा कोण हमें मिल चुका है जो हमें चाहिए था। ऐसे ही जब आप एंगल टू में क्यू पी टी को जोड़ते हैं, एंगल टू मतलब इतना में, इतना में जब आप इतने को जोड़ते हैं तो आपको ये पूरा मिल जाता है। पूरे का नाम बताना, तो ये हो जाएगा R P Q, R P Q. तो इसका नाम लिख देंगे आर पी क्यू। समझ में आ गई बात, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो ये हमें मिल चुका है कि मतलब इधर का ये ग्रीन वाला पूरा पार्ट इधर के येलो वाले पूरा पार्ट के बराबर है। और एक काम तो हमारे पास पहले से है कि तीन बराबर चार लिख देंगे, एंगल तीन बराबर एंगल चार। तो इन दोनों लाइन को देखेंगे तो ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो चुके हैं, समरूप हो चुके हैं। लिखो इनको, पहले ग्रीन वाले का नाम लिख दो, जैसे मन करे वैसे लिख दो, पी एस टी। और ये समरूप हो जाएगा किसके, येलो वाले के। तो P की जगह पर तो P आएगा क्योंकि P वाला पार्ट आपस में बराबर है। देख सकते हैं यहाँ पे P वाला पार्ट आपस में बराबर है तो P की जगह पर तो P आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही यहाँ S और ये वाला Q आपस में बराबर हैं, मतलब ये वाला S तीन और ये वाला Q चार, एंगल तीन और एंगल चार बराबर थे, तो जहां भी S आ रहा है वहां पर Q आएगा, तो यहाँ पर Q लिख देंगे और बचा क्या R, तो R लिख देंगे। तो ये हमारे पास आ चुका है। कौन सी कसौटी से? डबल ए, एंगल एंगल, कोण कोण समरूपता कसौटी, समरूपता कसौटी के अनुसार। कोई दिक्कत यहां तक नहीं है, ठीक है। तो यहां तक हमने कर लिया कि दोनों त्रिभुज ग्रीन वाला और येलो वाला आपस में क्या है, आपस में ये समरूप त्रिभुज हैं, ठीक है। अब जब समरूप त्रिभुज हैं तो इनके भुजाओं का अनुपात ले लेंगे, लेकिन वही भुजा लेंगे जो यहां पर यूज हुई है। पीटी, तो पीटी कैसे मिलेगा, एक पहला एक लास्ट, तो पीटी बटे इधर पहला और लास्ट लिया है आपने, तो यहां भी पहला और लास्ट ले लो, पीआर बराबर, और क्या है पीआर, यहाँ क्यूआर है, क्यूआर कैसे मिलेगा, क्यूआर आखिरी के दो हैं, तो यहां पर आखिरी के दो लो, एस टी बटे क्यूआर, एस टी बटे क्यूआर। फिर से समझेंगे इसको, पहले लिख दिया पीटी मतलब पहला और लास्ट, पीटी लिया तो यहां पर पीआर लेना पड़ेगा, फिर यहां पर एस टी लिया तो यहां पर क्यूआर लेना पड़ेगा, लिख दिया। अब ये बनाना है हमें, तो यहां पर तिर्यक गुणा कर देंगे, ये आ चुका है। यहां पर तिर्यक गुणा करेंगे इसको इससे और इसको इससे, तो पीटी गुणे Q R, P T into Q R बराबर पी आर इंटू एस टी। क्या यही सिद्ध करना था? हाँ, तो ये सिद्ध हो चुका है। अच्छा क्वेश्चन है ये, एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसका भी और आगे बढ़ रहे होंगे हम और देखेंगे हम कौन सा प्रश्न, प्रश्न संख्या नौ, नौ की बात कर लेते हैं। इसमें बोल रहा है चित्र में डी एफ जो है समांतर है बी जी के और ई एफ समांतर है सी जी के, तो आपको सिद्ध करना है कि डी ई समांतर हो जाएगा बी सी के। जो जो समांतर हमें दिया है पहले तो उसको घेरेंगे, डी एफ और बी जी, डी एफ, ऐसा क्वेश्चन आपको ncert में देखने को मिला होगा, डी एफ और बी जी ये दोनों आपस में समांतर हैं। अब जब ये दोनों आपस में समांतर हैं तो कौन सा त्रिभुज मिल रहा है आपको, तो आप देख सकते हैं दोस्त कौन सा त्रिभुज हमें मिलेगा यहां से, ये वाला त्रिभुज, ध्यान से देखें, ये वाला त्रिभुज, बड़ी वाली लाइन को पकड़ो, बड़ी वाली लाइन को यहां से गड़बड़ हो गया, यहां से ऐसे जाएंगे और यहां से ऐसे, क्लियर है बातें। ये त्रिभुज मिल गया। अब जो त्रिभुज आपको मिल चुका है इसको ध्यान से देखेंगे तो लिखेंगे त्रिभुज ए जी बी में, त्रिभुज ए जी बी में, त्रिभुज ए जी बी में आप जब देखेंगे तो यहां पर डी एफ जो है वो समांतर है बी जी के, डी एफ जो है वो समांतर है किसके, बी जी के, ठीक है। जब समांतर है तो इसमें हम आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार क्या लिखेंगे, यहां से स्टार्ट करके बताओ।
ए डी बटे डी बी बराबर ए एफ बटे एफ जी। तो ये बात लिख देंगे, लिखेंगे आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार, आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार क्या हो जाएगा, ए डी बटे डी बी बराबर, बताओ आगे, ए एफ बटे एफ जी, ए एफ बटे एफ जी, समीकरण संख्या एक। क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात? ए डी बटे डी बी बराबर ए एफ बटे एफ जी, क्लियर। तो इसका काम हो चुका है जो हमें दिया था ये। अब इसके पीछे पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसके पीछे जब आप पढ़ेंगे तो आपको दिख रहा है कि ई एफ मतलब ये वाला इसके समांतर है, ठीक है, ये दोनों आपस में समांतर हैं। त्रिभुज घेरो, त्रिभुज घेर के एक बार बताएंगे कि कौन सा त्रिभुज आपको मिल रहा है। तो बड़ी वाली लाइन को पकड़ो और यहां से ऐसे ऊपर जाएंगे और यहां से भी ऐसे जाएंगे, तो ये वाला त्रिभुज हमें मिल रहा है, दिख गया, ठीक है, ये वाला त्रिभुज हमें मिल रहा है। अब देखो और किसी लाइन को नहीं देखना है, बस इस वाली लाइन को और इस वाली लाइन को देखना है। ये जो आपको ऐसी लाइन पड़ी हुई दिख रही है इससे कोई मतलब नहीं है अपना, जो रेखाएं समांतर हैं इस त्रिभुज के अंदर बस उन्हीं को देखना है। तो लिखेंगे यहां पर त्रिभुज ए जी सी में, त्रिभुज ए जी सी में जब आप इस त्रिभुज में देखेंगे ए जी सी में तो आपको दिख रहा है ई एफ, ई एफ समांतर है किसके, सी जी के। तो आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार क्या हो जाएगा, आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार आप बता सकते हैं यहां पर कि ए ई बटे ई सी बराबर हो जाएगा ए एफ बटे एफ जी के। तो लिखेंगे ए ई बटे ई सी बराबर किसके, ए एफ बटे एफ जी के, और इसको हमने बोल दिया समीकरण संख्या दो। एक और दो को जब आप ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि इनका एक साइड जो है वो आपस में बिल्कुल बराबर है। जब एक साइड बराबर होगा आपस में तो दूसरा साइड भी आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो लिख देंगे ये बात हम, हम्म लिखेंगे यहां पर समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा समीकरण दो से ये साइड आपस में बराबर है तो इस साइड को भी आपस में बराबर करेंगे। ए डी बटे डी बी बराबर ए डी बटे डी बी बराबर क्या हो जाएगा दोस्त, ए ई बटे ई सी, ए ई बटे ई सी। ठीक है, ये रिजल्ट हमें मिला। अब जो रिजल्ट मिला है इसको एक बार यहां अप्लाई करके देखो कि आपको क्या मिल रहा है। आपको मिल रहा है ए डी बटे डी बी, ए डी मतलब इतना, चलो इस त्रिभुज को मैं दोबारा बना देता हूं और जो लाइन मुझे यूज में चाहिए वही लाइन बनाऊंगा, बस सभी लाइनें नहीं बनाऊंगा। यहां पर ए है, यहां पर डी है, यहां पर बी है, यहां पर ई है और यहां पर सी है। आपने सिद्ध किया है अभी ए डी बटे डी बी मतलब इतना बटे इतना बराबर ए ई बटे ई सी मतलब इतना बटे इतना। आपने अभी अभी यही सिद्ध किया है। अगर हम आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय का विलोम करें तो उसके अनुसार हम क्या लिख सकते हैं कि ये इसके समांतर हो जाएगा। तो लिखेंगे आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के विलोम के अनुसार, आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के विलोम के अनुसार, प्रमेय के विलोम के अनुसार ये दोनों रेखाएं आपस में पैरेलल हो जाएंगी। ठीक है, डीई हो जाएगा समांतर किसके, बीसी के। डीई समांतर किसके हो जाएगा, बीसी के। क्यों हुआ? क्योंकि हमने सिद्ध कर दिया है ये बात। कौन सी बात? कि इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना, और जब भी ऐसा होता है तो ये दोनों रेखाएं आपस में क्या होती हैं दोस्त, समांतर हो जाती हैं। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे तो देखो आपको बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे पकड़ना है, पकड़ बनाई रखनी है। अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स स्ट्रांग हैं तो कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप ऐसे ही आसान तरीके से कर पाएंगे उसको। बढ़ते हैं आगे और देखेंगे प्रश्न संख्या 10। प्रश्न संख्या 10 में बोल रहा है चित्र में ABCD एक समलंब चतुर्भुज है जिसमें AB पैरेलल है DC के तथा इसके विकर्ण एक दूसरे को बिंदु O पर काटते हैं। तो सिद्ध कीजिए कि AO बटे BO बराबर CO बटे DO। ये आपको सिद्ध करना है। यहाँ पे एक हम रचना करेंगे। रचना में आपको दिख रहा होगा कि E को F से मिलाया, ये जहां पर कटान बिंदु थी दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु था O, O से होती हुई एक रेखा EF खींचेंगे, किसके समांतर, AB के समांतर, है ना। अब ध्यान से देखेंगे तो मतलब ये तीनों रेखाएं आपस में समांतर हो जाएंगी। अब जब तीनों रेखाएं समांतर हो जाएंगी तो एक बार आप इस त्रिभुज को लेंगे, एक बार आप दोस्त इस त्रिभुज को लेंगे और इस त्रिभुज में बताएंगे आप कि EO कौन सा त्रिभुज है, त्रिभुज ABD में जो EO है, EO समांतर है किसके, AB के, दिख रहा है। ये जो EO है वो समांतर है किसके, AB के। चलो इसको भी बना देता हूं जिससे आपको साफ साफ दिखे। अभी बढ़िया दिख रहा है। अब जब ये दोनों समांतर हैं तो हम आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार क्या लिख सकते हैं, आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार, प्रमेय के अनुसार यहां पर हम बता सकते हैं कि इतना बटे इतना, मतलब DE बटे EA, DE बटे EA बराबर हो जाएगा किसके, DO बटे OB के, DO बटे OB के। और इसको हम बोल देंगे क्या, समीकरण संख्या एक। क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब एक बार और, एक बात और, एक दूसरा त्रिभुज लेंगे तो यहां पे आपको ध्यान ये रखना है कि किस त्रिभुज को आपको चूज करना है, ठीक है। दूसरा त्रिभुज लेंगे दोस्त, और दूसरा त्रिभुज यहां पर आप ले लीजिए ये वाला DCA या DAC, दिख रहा है DAC, इस त्रिभुज को लेंगे। इन्हीं दोनों त्रिभुज को क्यों लिया, इन्हीं दोनों त्रिभुज को इसलिए लिया क्योंकि एक बार आप ध्यान दीजिए कि आपको सिद्ध क्या करना है, प्रूफ क्या करना है। तो आप देख पा रहे हैं जो सिद्ध करना है उसमें AO, BO, CO और DO आ रहा है, मतलब ये चारों के चारों विकर्ण के भाग, ये AO, BO, CO और DO, ये चारों आ रहे हैं। जब ये चारों आ रहे हैं तो आपको ये ऐसा त्रिभुज चूज करना पड़ेगा, ऐसा ऑप्शन लेना पड़ेगा त्रिभुजों का जिसमें कि ये चारों भुजाएं क्या हों, सम्मिलित हों। तो हमने ये दोनों त्रिभुज ले लिया, एक येलो कलर से आपको दिख रहा होगा, एक आपको ग्रीन कलर से दिख रहा होगा। येलो कलर से लिया, उसमें आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय का प्रयोग किया। अब यही काम हम ग्रीन कलर वाले त्रिभुज मतलब कि त्रिभुज ADC में यही काम करने वाले हैं। तो लिखेंगे त्रिभुज ADC में आधारभूत, पहले बता दो कौन किसके समांतर है, तो यहां पर EO समांतर है CD के, यहां पर दोस्त EO समांतर है किसके, CD के, और लिखेंगे आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार, प्रमेय के अनुसार क्या हो जाएगा। अब देखो ध्यान से, ग्रीन वाले को देखना है, स्टार्ट करेंगे आप यहां से या ऊपर से ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। जब ऊपर से करेंगे तो दोनों तरफ ऊपर से, जब नीचे से करेंगे तो दोनों तरफ नीचे से। इसका मतलब क्या हुआ, जब नीचे से करेंगे तो लिखेंगे ए ई बट्टे ई डी बराबर ए ओ बट्टे सी ओ। जब आप ऊपर से करेंगे तो लिखेंगे डी ई बट्टे ई ए बराबर, यहां भी ऊपर से सी ओ बट्टे ओ ए। आ रही बात समझ में? तो ये आपको पता होना चाहिए। कहां से हमें यही चाहिए, तो हम ऊपर से स्टार्ट करेंगे यहां से, तो हो जाएगा डी ई बटे ई ए अब यहां पर ऊपर से स्टार्ट किया है तो यहां भी ऊपर से करना पड़ेगा, सी ओ बटे ओ ए, सी ओ बटे ओ ए, समीकरण संख्या दो। एक बार जल्दी से एक और दो को ध्यान से देखेंगे। एक और दो को ध्यान से देखने पर हमें पता चलता है कि इनका जो डी ई बटे ई ए वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये आपस में क्या है, ये आपस में बराबर है। जब इनका लेफ्ट हैंड साइड आपस में बराबर होता है तो इनका राइट हैंड साइड भी आपस में बराबर होना पड़ेगा। तो इनके राइट हैंड साइड को भी आपस में बराबर करेंगे हम, तो लिखेंगे समीकरण संख्या एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से क्या, डीओ बटे ओ बी बराबर डीओ बटे ओ बी बराबर सीओ बटे ओ ए। तिर्यक गुणा करेंगे आप, अच्छा तिर्यक गुणा नहीं करना पड़ेगा, करना पड़ेगा। एक बार पहले तिर्यक गुणा करेंगे क्योंकि जो हमें प्रूव करना है वो अभी नहीं मिला, देख सकते हैं नहीं मिल रहा है ना, तो कोई बात नहीं। या तो चलो तिर्यक, या तो आप एक काम कर सकते हैं, इसको यहाँ भेज दो और इसको यहाँ भेज दो, काम बन जाएगा, है ना। हाँ, तो हो जाएगा ओ ए यहाँ पर आ गया, ओ बी अपनी जगह पर है, सी ओ अपनी जगह पर है और ये जो डी ओ है वो इसके नीचे आ चुका है। एक बार देखें आपको मिल चुका है क्या जो आपको प्रूव करना था। तो कभी-कभी इसको रीअरेंज करना होता है। क्या करना होता है, रीअरेंज करना होता है। चेक करेंगे एक बार मिल रहा था कि नहीं, नहीं मिल रहा था तो हमने ओ ए को यहाँ भेज दिया, डी ओ को यहाँ भेज दिया। तो ये आपका प्रूव हो चुका है जो आपसे पूछा गया था। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे आगे की तरफ और देखेंगे दोस्त प्रश्न संख्या ग्यारह। ग्यारह में बात हो रहा है त्रिभुज पी क्यू आर एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी प्रत्येक भुजा दो ए है, तो इसके शीर्ष लंब की लंबाई ज्ञात कीजिए। ये जो क्वेश्चन है ये बोर्ड एग्जाम में आया हुआ तो है लेकिन आपके टेंथ क्लास से रिलेटेड नहीं है। मतलब ये नाइन्थ क्लास में, एट्थ क्लास में, मतलब पिछली क्लासेस को भी आपको कहीं ना कहीं ध्यान में रखना पड़ेगा, है ना। तो क्या सभी कुछ पढ़ना है? नहीं, जो मैं पढ़ा रहा हूं बस उतना ही, बस उतना पढ़ लेंगे, मोर देन सफिशियंट है। तो यहाँ पर एक समबाहु त्रिभुज की रचना करेंगे। ये रहा एक समबाहु त्रिभुज, इसका नाम लिख दिया ए बी सी, इसका नाम लिख दिया दोस्त ए बी सी। सभी भुजाएं कितनी हैं? सभी भुजाएं दो ए, दो ए और दो ए हैं। ये वाली भी दो ए है, ये वाली भी दो ए है और ये वाली भी दो ए है। शीर्ष लंब की बात कर रहा है तो इसके शीर्ष से मतलब ए से यहाँ पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, लंब खींचेंगे। ये रहा जो इस भुजा बीसी को डी पर प्रतिच्छेद कर रहा है। क्लियर? कोई दिक्कत वाली बात यहां तक नहीं है। आपको यहां पर एडी की लंबाई ज्ञात करनी है, भुजा एडी जो दिख रही है उसकी लंबाई ज्ञात करनी है। तो हम क्या करेंगे, एक समकोण त्रिभुज को पकड़ेंगे, ये वाले समकोण त्रिभुज को पकड़ लेते हैं। आपको जो ये वाला समकोण त्रिभुज दिख रहा है इसको पकड़ लेते हैं और सारी बातें इसी में होंगी। अब जब ये पूरा का पूरा दो ए था तो इतना कितना बचेगा, ए बचेगा, उसका आधा, ये भी ए हो जाएगा और वो भी ए हो जाएगा। तो अब जो आपको ADC दिख रहा है, ADC को मैं नीचे बना दूं, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। ये जो ADC दिख रहा है, ये जो आधा त्रिभुज दिख रहा था, मैंने नीचे काट के लाया इसको, ये वाली भुजा 2a थी, इस भुजा का नाम था AC, और जो AD है ये तो आपको ज्ञात करना है, और नीचे वाली भुजा आपकी A है। इसमें पाइथागोरस लगाएंगे, आपका आंसर आ जाएगा। पाइथागोरस लगाएंगे तो लिखेंगे त्रिभुज, क्या लिखेंगे, त्रिभुज ADC में, ADC में क्या AC स्क्वायर बराबर AD square plus CD square, ये तो आता ना पाइथागोरस थ्योरम से, AD square plus CD square, ये कैसे लिखा है हमने, पाइथागोरस थ्योरम से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। तो AC का मान दो ए है, तो यहां पर लिखेंगे दो ए का वर्ग बराबर AD का मान कितना है, एक बार देखकर बताएंगे, नहीं पता तो कोई बात नहीं। और CD का मान आप देख सकते हैं A है, तो A का वर्ग, दो ए का वर्ग होता है चार ए स्क्वायर, और इस A के वर्ग को इधर लाएंगे माइनस हो जाएगा, तो यहां से आप देख सकते हैं AD वर्ग जो आ रहा है वो चार ए माइनस ए मतलब कि तीन ए स्क्वायर आ रहा है। हमें AD निकालना है, तो ये स्क्वायर इधर जाएगा तो अंडर रूट में आ जाएगा तीन A square, under root three ऐसे ही रहेगा, ए स्क्वायर से ए बाहर आ जाएगा, तो ये आपका शीर्ष लंब AD का मान आ चुका है, शीर्ष लंब AD का मान आ चुका है कितना, करणी में तीन A, under root three A. Clear है? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ रहे होंगे हम आगे की तरफ। तो ठीक है, देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में बोल रहा है चित्र में कोण एक बराबर कोण दो है, ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं, है ना, ये दोनों कोण आपस में क्या हैं, बराबर हैं। आगे की बात क्या है, तथा क्यू आर बटे क्यू एस बराबर क्यू टी बटे पी आर है। तो आपको सिद्ध करना है कि ये दोनों त्रिभुज पी क्यू एस और टी क्यू आर क्या हैं, समरूप हैं। पहले तो इनको घेर के देखते हैं। पी क्यू एस को पकड़ो, पी क्यू एस ये रहा, और दूसरा त्रिभुज कौन सा है पी क्यू एस के बाद, दूसरा त्रिभुज है T Q R. T Q R को पकड़ेंगे तो टी क्यू आर जो है अपना टी क्यू आर मतलब ये बड़ा वाला त्रिभुज, पूरा का पूरा ये बड़ा वाला त्रिभुज देख पा रहे हैं आप, ये वाला। तो इन दोनों त्रिभुजों को आपस में हमें समरूप सिद्ध करना है, तो कुछ ना कुछ सिमिलैरिटी इन दोनों त्रिभुजों में चाहिए हमें। तो आइए ढूंढते हैं कि क्या-क्या मिल सकता है। ठीक है, अब देख पा रहे हैं कि जो ये एंगल वन बराबर एंगल टू है ना, उसका कोई खास यूज इन दोनों में नहीं आ पा रहा है। कैसे पता चला? एंगल वन तो ठीक है, पूरा पूरा आ रहा है। एंगल टू देखो, क्या पूरा का पूरा एंगल टू आ रहा है? क्या ये कोण दो पूरा का पूरा आ रहा है? नहीं आ रहा, बस इतना ही आ रहा है, बस इतना ही आ रहा है। मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है इधर, है ना। और ढूंढते हैं, तो इसका यूज कुछ और जगह पर करना पड़ेगा हमें। और हमें ये दिया है, क्या इससे कुछ अपना जुगाड़ बन पाएगा इन दोनों को सिद्ध करने में? क्यू आर बटे क्यू एस, क्यू आर ये पूरी बड़ी वाली साइड हमारे पास है, क्यू एस मतलब ये छोटी वाली, मतलब बड़ी भुजा बटे छोटी भुजा, चलो ये तो ठीक है। और क्यू टी यहाँ भी बड़ी भुजा बटे छोटी भुजा होनी चाहिए, मतलब क्यू पी होना चाहिए, लेकिन नीचे क्या आ गया? पी आर। हमें क्या चाहिए था यहाँ पे? हमें क्यू पी या पी क्यू चाहिए था। फिर से समझेंगे इस बात को, क्यू आर बटे क्यू एस मतलब हरे वाले की बड़ी भुजा बटे येलो वाले की, पीले वाले की छोटी भुजा, मतलब बड़ी भुजा बटे छोटी भुजा मिल गई। यहाँ भी बड़ी भुजा बटे छोटी भुजा नहीं मिल रही है, पी आर मिल रहा है, यहाँ पर पी आर मिल रहा है, हमें पी आर नहीं चाहिए, हमें तो छोटी भुजा चाहिए। मतलब किसी ना किसी जुगाड़ से पी आर की जगह पर अगर पी क्यू आ जाता है, पी आर की जगह पर अगर पी क्यू आ जाता है तो काम बन जाएगा। आओ करते हैं, तो यहां से आएगा, पी आर की जगह पर पी क्यू यहां से आएगा। इस कोण को बाहर निकालता हूं मैं, जिसमें एंगल वन और एंगल टू बना हुआ आपको दिख रहा है, इसको मैं बाहर निकालता हूं तो आपको बढ़िया समझ में आएगा। एंगल वन को बना दिया, ये अपना पी है और यहां से यहां आ गया, यहां पर एंगल टू को बना दिया, ये अपना आर है और ये अपना क्यू है। यहां पर दिया है ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं। जब दोनों कोण आपस में बराबर होंगे तो इनकी सम्मुख भुजाएं, इनके सामने की भुजाएं भी आपस में बराबर होंगी। मतलब यहां से मैं बोल सकता हूं कि पी क्यू और पी आर आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो क्या मैं पी आर की जगह पी क्यू लिख सकता हूं? आगे बात समझ में, ये क्यों दिया था पी आर की जगह पी क्यू लिखने के लिए। तो इसको आइए हम हल करते हैं, सॉल्व करते हैं। पहले लिखूंगा मैं त्रिभुज पी क्यू आर में, ये जो आपको नीचे दिख रहा है वही काम करने जा रहा हूं मैं, त्रिभुज पी क्यू आर में, केवल और केवल पी क्यू आर में, मतलब नीचे देखो आप, पी क्यू आर को मैंने यहां से काट के बाहर निकाल दिया जिससे कि आपको बेहतर समझ में आए। एंगल वन बराबर एंगल टू दिया है, आप देख पा रहे होंगे नीचे वाले त्रिभुज में जो मैंने बनाया है, एंगल वन के सामने भुजा पी आर है और एंगल टू के सामने भुजा है पी क्यू, ठीक है। सम्मुख समान कोण के सम्मुख भुजाएं भी बराबर होती हैं, समान कोण के सम्मुख भुजाएं समान होती हैं या बराबर होती हैं, सम्मुख भुजाएं समान होती हैं, समान होती हैं। क्लियर है बात, कोई दिक्कत यहां तक क्लियर है? अब ये पकड़ के उठाओ इसको, इसको नीचे ले आओ, क्यू आर बटे क्यू एस बराबर क्या है, क्यू टी बटे पी आर। तो हम इसको लिख सकते हैं क्यू आर बटे क्यू एस बराबर क्यू टी बटे पी आर की जगह पे क्या लिख देंगे, पी आर की जगह पर पी क्यू लिख देंगे, पी आर की जगह पर पी क्यू लिख देंगे, मतलब हमारा काम बन चुका है। अब देखो क्या आ गया आपके पास, क्यू आर बटे क्यू एस मतलब बड़ी भुजा बटे छोटी भुजा बराबर क्यू टी बड़ी भुजा बटे पी क्यू छोटी भुजा आ गया। और इनके बीच का कोण कॉमन है, मतलब येलो वाले में भी एंगल वन आ रहा है पूरा का पूरा, ग्रीन वाले में भी एंगल वन पूरा का पूरा आ रहा है। तो दो भुजाओं का अनुपात मिल चुका है, इनके बीच का कोण मिल चुका है। क्यों, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ कॉमन। तो जब इतना कुछ आपको मिल चुका है तो आप बोल सकते हैं ये दोनों त्रिभुज क्या हो गए, समरूप हो गए। ये दोनों त्रिभुज, त्रिभुज पी क्यू एस जो है वो समरूप हो जाएगा त्रिभुज टी क्यू आर के, टी क्यू आर के। आ रही है बात समझ में? क्यों, क्यों समरूप हुआ? एस ए एस, भुजा कोण भुजा कसौटी समरूपता कसौटी से, समरूपता कसौटी से। कोई डाउट यहां तक? सब कुछ क्लियर है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे ये, ठीक है, क्लियर। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ रहे होंगे हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या तेरह की बात होगी। प्रश्न संख्या तेरह में बोल रहा है आकृति में ओडीसी समरूप है ओबीए के, ठीक है। ये ऊपर वाला जो त्रिभुज है यहाँ पर ओ है, ये ओडीसी जो है वो ओएबी के समरूप है, ठीक है। एंगल्स का मान दिया हुआ है और ये ये कोण आपको ज्ञात करने हैं। जब पहली बात कुछ कोण यहां से निकाल लेते हैं, इस ओ को थोड़ा सा दूर लिख देता हूं मैं। ओ मान लो यहां पर है, ये वाला बिंदु ओ है, मैंने थोड़ा दूर लिख दिया। ये 125 है तो ये कितना हो जाएगा, क्योंकि इन पूरे को जोड़ने पर 180 आना चाहिए। ये 125 तो ये वाला 55 हो जाएगा, ये वाला कोण कितना 55 अंश का हो जाएगा। होगा या नहीं होगा, कोई दिक्कत? क्लियर है ये तो, क्योंकि पूरा का पूरा 180 होता है। अब ये 125 तो ये कितना 55 अंश का हो जाएगा, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं आ रही है। ये 55 आ गया, ये 70, तो ये वाला कोण कितने का हो जाएगा, सात पांच बारह, एक सौ पच्चीस, तो ये भी 55 का हो जाएगा। ये दोनों कोण 55 55 के हो जाएंगे, क्योंकि एक त्रिभुज में तीनों कोण का योग 80, 180 अंश होना चाहिए। मतलब इतना धन इतना, ये जो 55 आया था अपना, धन इतना, तीनों 180 अंश का होना चाहिए। ये आपके पास 70 का था, ये वाला 55 का था, तो ये भी कितना हो जाएगा, 55 अंश का हो जाएगा। अब देखो, अब देखो ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या है, समरूप है।
तो इनके संगत कोण आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। मतलब जहां O लिखा है वहां O, O और O आपस में बराबर, ठीक है। जहां D लिखा है वहां पर B, मतलब कोण ODC बराबर हो जाएगा कोण OBA के, है ना, क्योंकि ये समरूप है तो संगत कोण CPST से बराबर हो जाएंगे। और C की बात करें तो कोण OCD कैसे लिख दिया, OCD, यहाँ पे OAB आपस में बराबर हो जाएगा, आपस में बराबर, ये भी CPST से लिख दिया। अब आपसे क्या पूछ रहा है आप खुद ही ढूंढ लो, खुद ही निकाल लो कैसे। अब देखो DOC पूछ रहा है, DOC ये वाला कोण 55 अंश का आ चुका है, तो कोण DOC कितना हो जाएगा, 55 अंश का आ चुका है हमारे पास। उसके बाद पूछ रहा है DCO, ये वाला, ये भी 55 का हो जाएगा, तो लिखेंगे कोण DCO भी कितना आ गया, 55 का आ गया। OAB, OAB ये वाला कोण, तो OAB किसके बराबर है, OCD के, OCD मतलब इसके बराबर है, तो ये भी 55 हो जाएगा, OAB भी 55 हो जाएगा। तो ये सारे के सारे कोण कितने हो जाएंगे, 55 55 55 के, क्योंकि ये 70 का है, ये 70 का है D वाला, तो अगर आपसे पूछता D कहाँ पर आ रहा है बीच में, तो ये B, ये भी 70 का हो जाएगा, है ना, ये 55 का, तो ये वाला भी 55 का हो जाएगा, ये वाला 55 का, तो इसके सामने वाला भी 55 का हो जाएगा। मैंने सारे ही कोण निकाल के आपको बता दिए। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, ये तो आसान क्वेश्चन था। तो बात करते हैं अब प्रश्न संख्या नेक्स्ट की, मतलब कि 14 की। आइए देखते हैं प्रश्न संख्या 14 की बात। समांतर चतुर्भुज ABCD की बढ़ाई गई भुजा AD पर स्थित E एक बिंदु है। एक समांतर चतुर्भुज है, एक पैरेललोग्राम है। एक दोस्त आपके पास पैरेललोग्राम है, समांतर चतुर्भुज है, और बोर्ड इसका नाम बोल रहा है ABCD है, तो इसका नाम मैंने रख दिया ABCD। कोई दिक्कत वाली बात यहां तक नहीं है। बोल रहा है कि AD भुजा को बढ़ाओ, बढ़ा दिया भाई, और इस पर एक बिंदु कौन सी स्थित है, E, E इस पर एक कोई बिंदु स्थित है। E को B से मिलाओ, E को B से मिलाएंगे, जो CD को कहां पर काट रहा है, भुजा CD को F पर काट रहा है, ठीक है। तो हमें सिद्ध क्या करना है, सिद्ध आपको ये करना है यहां पर कि ABE मतलब ये वाला ABE, ये वाला जो त्रिभुज दिख रहा है आपको ABE, ये किसके समरूप होगा, CFB के, मतलब इस त्रिभुज के समरूप आपको इसको सिद्ध करना है, इस CFB के। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, आइए समझते हैं। देखो यहीं से अंदाज लगाओ कौन सा कोण किसके बराबर हो सकता है। ए और सी का कोई मेल ही नहीं है, बी और एफ मतलब ये वाला बी और ये वाला एफ आपस में बराबर होंगे। क्यों बराबर होंगे? क्योंकि समांतर चतुर्भुज है, आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं, ये एक तिर्यक रेखा काट रही है, तो ये एकांतर अंतःकोण क्या हो जाएंगे, आपस में बराबर हो जाएंगे। पहली बात। दूसरी बात, क्या बी और ई बराबर होगा? क्या ये वाला और ये वाला बराबर तो नहीं हो सकता, कोई बात नहीं, इसको छोड़ो, अभी कुछ और देखते हैं। ए और सी, चलो एक कोण तो अपने को मिल चुका है, दूसरा कोण ढूंढने का प्रयास करेंगे। हाँ बिल्कुल, ये वाला और ये वाला भी आपस में दोस्त बराबर हो जाएगा। क्यों बराबर हो जाएगा? क्योंकि ये दोनों आपस में कैसी रेखाएं दिख रही हैं आपको, ये दोनों आपको समांतर रेखाएं दिख रही हैं, आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं, और ये एक तिर्यक रेखा है, तो ये भी एकांतर अंतःकोण आपस में बराबर हो जाएंगे। दोनों कोण दोनों कोण के बराबर हो चुके हैं, मतलब कि ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। आइए लिख के समझते हैं इसको। तो लिखेंगे त्रिभुज, इसमें त्रिभुज ए बी ई और त्रिभुज दूसरे का नाम क्या है, सी एफ बी में, सी एफ बी में ध्यान से देखेंगे बिल्कुल। सबसे पहले बताएंगे ए बी समांतर है सी डी के, ए बी समांतर है सी डी के, क्योंकि जो समांतर चतुर्भुज होते हैं उसमें आमने सामने की भुजाएं आपस में समांतर होती हैं, तथा बी ई, यहां पर ई बार बार गायब हो रहा है, ए बी समांतर है सी डी के तथा बी ई एक तिर्यक रेखा है, तथा बी ई एक तिर्यक रेखा है। दिख गया ये पिक्चर जो लिख रहा हूं मैं कि ये दोनों समांतर हैं और बीई एक तिर्यक रेखा आपको दिखनी चाहिए, ठीक है। तो तिर्यक रेखा एक बीई है। जब ये एक तिर्यक रेखा है तो ये वाला कोण और ये वाला कोण, ये दोनों समांतर थे, समांतर टच होना चाहिए और तिर्यक रेखा टच होनी चाहिए। आ रही है बात समझ में? तो ये दोनों कोण आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। क्या नाम है इनका, एंगल ए बी ई, उसका नाम ऊपर वाले का हो गया एंगल ए बी ई, और इसका नाम C F B, C F B क्यों हो गए? एकांतर अंतःकोण, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, एकांतर अंतःकोण, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे कि यहां पर ए ई और बी सी भी आपस में समांतर हैं, ए ई और बी सी भी आपस में क्या हैं, समांतर हैं, और यहां भी बी ई एक तिर्यक रेखा है तथा बी ई एक, जो ग्रीन कलर से लाइन बनाया है मैंने, वो दोनों भी आपस में समांतर हैं, और बी ई एक तिर्यक रेखा आपको दिखनी चाहिए, तिर्यक रेखा है। तो यहां भी क्या हो जाएगा दोस्त, ये दोनों कोण आपस में बराबर हो जाएंगे, ये वाला और ये वाला। तो दोनों का नाम लिखेंगे A E B, angle A E B बराबर हो जाएगा किसके, एंगल सी बी एफ के, सी बी एफ के। रीजन क्या, कारण क्या, एकांतर अंतःकोण, एकांतर अंतःकोण।
क्लियर है बातें? बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात यहां तक नहीं है। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो आप देख सकते हैं कि इसमें दो दो कोण आपस में बराबर हो चुके हैं, मतलब कि त्रिभुज ए बी ई जो है वो समरूप हो जाएगा किसके, वो समरूप हो जाएगा त्रिभुज सी एफ बी के। किसके? सी एफ बी के समरूप हो जाएगा डबल ए समरूपता कसौटी के माध्यम से, डबल ए समरूपता कसौटी। कोई दिक्कत यहां तक? एक बार बताएंगे, कोई दिक्कत यहां तक? ठीक है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। ठीक है, एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ रहे होंगे हम। अब देखेंगे हम प्रश्न संख्या पंद्रह की बात करते हैं। पंद्रह की बात करते हैं दोस्त, तो ये रहा प्रश्न संख्या पंद्रह। त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी आर और क्यू आर पर क्रमशः बिंदु एस और टी इस प्रकार स्थित हैं। आओ पहले बना लेते हैं, तब पता चलेगा ना किस प्रकार स्थित हैं। ऐसे कैसे पता चलेगा किस प्रकार स्थित हैं? तो एक त्रिभुज की बात कर रहा है जिसका नाम है पी क्यू आर और बोल रहा है कि पी क्यू आर की भुजाओं पी आर और क्यू आर पर, पी आर और क्यू आर पर, पी आर पर एक बिंदु है एस, यहां पर एक बिंदु एस बना दिया, और क्यू आर पर एक बिंदु है टी। इस प्रकार स्थित है कि एंगल पी जो है वो R T S, R T S इस वाले एंगल के बराबर है। ये दोनों कोण आपस में क्या है, बराबर हैं। तो आपको सिद्ध क्या करना है, सिद्ध ये करना है कि त्रिभुज R P Q, R P Q मतलब ये पूरा का पूरा त्रिभुज आर टी एस इस छोटे त्रिभुज के क्या है, समरूप है। तो पूरा बड़ा त्रिभुज इस छोटे त्रिभुज के समरूप है। बड़ा ही आसान, बेहद ही आसान क्वेश्चन है ये। कैसे सर? ये वाला एंगल तो दोनों में आ रहा है, एंगल are दिख रहा है, ये वाला जो कोण है ये तो दोनों में आ रहा है, पूरे के पूरे बड़े त्रिभुज पी क्यू आर में भी और एस टी आर में भी, और आपको यहां भी दिख रहा होगा कि आर तो दोनों में आ रहा है। आ रही है बात समझ में? और दूसरी बात ये दे दिया कि ये वाला जो कोण है वो इस कोण के बराबर है, बस बात खत्म। दो कोण मिल गया तो कोण कोण समरूपता कसौटी के माध्यम से ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। तो ये लिखेंगे हम, लिखेंगे दोस्त त्रिभुज आर पी क्यू तथा त्रिभुज आर टी एस में, ठीक है, ये लिख लिया। आर पी क्यू तथा आर टी एस में क्या होगा, सबसे पहले लिखेंगे ये वाली बात, एंगल पी बराबर एंगल आर टी एस दिया है, गिवन है हमें, दिया है। दूसरी बात लिखेंगे कि एंगल आर बराबर एंगल आर दोनों में कॉमन है, उभयनिष्ठ है।
दोनों में क्या है, उभयनिष्ठ है ये। तो ये दोनों त्रिभुज क्या हो गए, आपस में समरूप हो गए। त्रिभुज आर पी क्यू समरूप हो जाएगा त्रिभुज आर टी एस के। कौन सी समरूपता कसौटी लग रही है, तो डबल ए, डबल ए समरूपता कसौटी, डबल ए समरूपता कसौटी के माध्यम से। आसान है, बिल्कुल आसान है, ठीक है। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसको और आगे बढ़ेंगे, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ रहे होंगे हम प्रश्न संख्या 16 की तरफ। आकृति में ए बी बराबर ए सी वाले एक समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी की बढ़ाई गई भुजा सी बी पर स्थित ई एक बिंदु है। तो आप देख सकते हैं ये ए बी बराबर ए सी दिया हुआ है, ये दोनों भुजाएं आपस में बराबर हैं और बी सी को बढ़ा दिया है जिस पर एक बिंदु ई स्थित है, ठीक है। यदि ए डी परपेंडिकुलर बी सी और ई एफ परपेंडिकुलर, ठीक है, दोनों परपेंडिकुलर हैं, आपको दिख रहा होगा फिगर में। तो सिद्ध करना है ए बी डी, ए बी डी को पकड़ते हैं पहले तो, ए बी डी मतलब ये वाला जो त्रिभुज है, ये जो ए बी डी आपको दिख रहा है दोस्त, तो सिद्ध ये करना है कि ये जो ए बी डी आपको दिख रहा है वो ई सी एफ, ई सी एफ के समरूप है। ई सी एफ का मतलब ये वाला त्रिभुज। तो इन दोनों त्रिभुजों को आपको समरूप सिद्ध करना है। तो देखो ध्यान से मेरी बात समझो, एक चीज तो हम, एक चीज तो हमें मिल चुका है कि दोनों में 90 डिग्री का कोण बन चुका है। यहां पर एक 90 अंश का कोण ये बन रहा है और यहां पर एक 90 अंश का कोण ये बन रहा है। तो दोनों में एक एक कोण तो 90 अंश का मिल चुका है आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरा कोण सर कैसे ढूंढेंगे, तो पहले यहां पर आ जाओ, यहां पर आ जाओ जहां ए बी बराबर ए सी दिया हुआ है। इस ए बी सी को मैं बाहर बनाता हूं, बाहर बनाता हूं ए बी सी को, ठीक है, बाकी सभी लाइन को भूल जाओ। जहां दिया है ए बी बराबर ए सी, तो इनके सामने के कोण भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, मतलब कोण बी बराबर कोण सी। तो त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर ए सी है, ये दिया हुआ है, तो इनके सम्मुख कोण भी क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, ये दिया हुआ है। तो ए बी के सामने कौन सा कोण आ रहा है, कोण सी, और ए सी के सामने कौन सा आ रहा है, कोण बी। ये बराबर हो जाएंगे, समान भुजाओं के सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं। समान भुजाओं के सम्मुख कोण, समान भुजाओं के सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं, बराबर होते हैं।
ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात, सब कुछ बढ़िया एकदम। तो हमें मिल गया एंगल सी बराबर एंगल बी, मतलब हमें मिल गया कि ये जो पर्पल कलर से लाइन दिख रही है, ये वाला एंगल सी ग्रीन कलर वाली लाइन के एंगल बी के बराबर है। मिल गया दूसरा वाला कोण भी मिल गया ना, एक ग्रीन कलर वाले में एंगल बी आ रहा है पूरा का पूरा, पर्पल वाले में एंगल सी आ रहा है, नब्बे नब्बे वाला तो पहले ही मिल चुका है। तो बस लिख लेंगे कि त्रिभुज ए बी डी और ई सी एफ में, त्रिभुज ए बी डी और ई सी एफ में क्या, सबसे पहले लिखेंगे नब्बे वाला लिख लेते हैं पहले, ए डी बी बराबर एंगल ए डी बी, मतलब इसकी बात कर रहा हूं मैं, ए डी बी बराबर क्या हो जाएगा, इसके बराबर E F C, E F C बराबर क्यों लिखा भाई, <clears throat> सॉरी, नब्बे डिग्री प्रत्येक, नब्बे डिग्री प्रत्येक, क्योंकि दोनों नब्बे नब्बे अंश के हैं तो दोनों ही बराबर होंगे। दूसरी बात, दूसरी बात ये एंगल सी बराबर एंगल बी, ठीक है, ये हमने ऊपर सिद्ध कर दिया है। समीकरण एक मान लो इसको, यहां लिख दो समीकरण एक से, समीकरण एक से, क्योंकि हमें कारण तो बताना ही पड़ता है ना कि क्यों बराबर लिखा है। दो कोण मिल गए तो लिख दो सीधे सीधे त्रिभुज ए बी डी समरूप हो जाएगा त्रिभुज ई सी एफ के, समरूप हो जाएगा त्रिभुज ई सी एफ के, डबल ए समरूपता कसौटी, डबल ए समरूपता कसौटी के माध्यम से, समरूपता कसौटी के माध्यम से। कोई दिक्कत, आसान है बिल्कुल। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ रहे होंगे हम आगे की तरफ। हमने देखा प्रश्न संख्या 16 जिसमें भी डबल ए कसौटी लग रही थी। आसान क्वेश्चन था, थोड़ा सा ट्रिकी था, तो इस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में आ जाते हैं, आप लोग टेंशन में आ जाते हैं, तो इसको बढ़िया से प्रैक्टिस करनी है आपको। एक त्रिभुज की भुजा पर बिंदु इस प्रकार स्थित है कि एंगल एडीसी बराबर, ठीक है जो भी है, तो यहां पर बोल रहा है कि एक त्रिभुज की, नाम नहीं दिया है त्रिभुज का, मैं पूरा अच्छे से लिख देता हूं इसको। एक त्रिभुज एबीसी की भुजा पर, चलो इसको बनाते हैं तभी पता चलेगा, क्योंकि क्वेश्चन का लैंग्वेज थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है मुझे, कुछ गड़बड़ लग रहा है इस क्वेश्चन में, कहने का मतलब है। तो एक त्रिभुज एबीसी है, ठीक है, एडीसी, हाँ, इसकी भुजा बीसी पर, इसकी भुजा बीसी पर बिंदु डी, बीसी <clears throat> पर बिंदु डी इस प्रकार स्थित है, ऐसा है कुछ, ठीक है। त्रिभुज एबीसी की भुजा बीसी पर बिंदु डी इस प्रकार स्थित है कि एडीसी जो है, एडीसी मतलब ये वाला जो कोण है वो किसके बराबर है, बी ए सी के बराबर है, ये पूरे के बराबर है। कहने का मतलब फिर से देखेंगे, ये वाला जो कोण है दोस्त, ये वाला कोण ये इस कोण के बराबर है, ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं।
तो दर्शाइए कि ये आपको सिद्ध करना है। अब बात ये आती है कि इसमें तीन त्रिभुज दिख रहे हैं, दो तो ये छोटे-छोटे वाले और एक पूरा बड़ा वाला। अब इन तीन त्रिभुजों में से दो कौन से त्रिभुज आपको लेने चाहिए, है ना। तो एक तो जिसमें ये वाला कोण आ रहा है, एक त्रिभुज तो ये लेना पड़ेगा हमें, ये वाला, क्योंकि इसमें कोण डी आ रहा है। और एक त्रिभुज हमें पूरा का पूरा बड़ा वाला लेना पड़ेगा क्योंकि उसमें ये पूरा एंगल आ रहा है अपना, ये वाला पूरा एंगल आ रहा है। तो एक त्रिभुज हमें ये वाला लेना पड़ेगा, कौन सा, ए, ए बी सी। दिख गया दोनों, दोनों त्रिभुज आपको दिखने चाहिए बिल्कुल, है ना, दोनों दिख रहे हैं अभी। ये दोनों त्रिभुज को हमें समरूप सिद्ध करना है, ये अपने आप सिद्ध हो जाएगा, इसकी टेंशन नहीं है, ये अपने आप सिद्ध हो जाएगा। पहले आप इन दोनों त्रिभुजों को क्या करो, समरूप सिद्ध करो। हो चुका है समरूप, कैसे, देखो बड़े वाले त्रिभुज का, येलो कलर वाले त्रिभुज का ये वाला कोण जो है वो ग्रीन वाले त्रिभुज का इस कोण के बराबर है, एक एक कोण मिल गए बराबर। दूसरी बात ये हो जाएगी कि एक कोण कॉमन है, ये वाला कोण दोनों में आ रहा है, ये वाला कोण दोस्त दोनों में आ रहा है, ये बस हो गया दो कोण। तो इसको लिखेंगे, लिखने का तरीका देखें आप, त्रिभुज कौन कौन सा त्रिभुज लिए हो उसका नाम बताओ, एडीसी तथा एबीसी में, एडीसी तथा त्रिभुज एबीसी में, ठीक है, इन दोनों त्रिभुजों की बात हो रही है, एडीसी और एबीसी की। इसमें क्या, ये तो जो दिया है एंगल एडीसी बराबर एंगल बीएसी, ये तो दिया ही है हमें, इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है, ये तो दिया है आपको। दूसरी बात, दूसरी बात एंगल सी बराबर एंगल सी उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, तो ये उभयनिष्ठ हो जाएगा आपका। तो ये दोनों कोण आपको बराबर मिल चुके हैं, मतलब कि ये दोनों त्रिभुज जो हैं, त्रिभुज ए डी सी जो है वो समरूप हो जाएगा किसके, त्रिभुज बी ए सी के। एक बार चेक करेंगे क्या सही लिखा है। देखो यहाँ पर बीच में डी, बीच में ए आ रहा है, मतलब डी की जगह ए आना चाहिए, बिल्कुल सही है। सी की जगह सी आना चाहिए, बिल्कुल सही है। कौन सी कसौटी से, डबल ए समरूपता कसौटी से, डबल ए समरूपता कसौटी से ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो चुके हैं, समरूप हो चुके हैं। कोई दिक्कत वाली बात यहाँ तक क्लियर है सब कुछ, बढ़िया, ठीक है। अभी हमें तो ये सिद्ध करना है, हमें समरूप थोड़ी ना सिद्ध करना था, लेकिन हमने समरूप सिद्ध कर दिया। अब इनके भुजाओं का अनुपात जो होगा वो आपस में क्या होता है, बराबर होता है। तो इनके भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर करेंगे। एडी, एडी का यूज है नहीं है, तो एडी को और बीए को छोड़ दो, पहले वाले दोनों को छोड़ दो क्योंकि यहाँ पर एडी नहीं दिख रहा है।
बाकी अब इनको छोड़ दिया तो इनको लेंगे डी सी बटे ए सी, क्या लेंगे दोस्त, डी सी बटे ए सी, और पहले और आखिरी को लेंगे तो यहाँ पर आ गया ए सी बटे यहाँ पर आ गया बी सी। इनको तिर्यक गुणा करेंगे तो ए सी गुणे ए सी हो गया ए सी स्क्वायर, ए सी गुणे ए सी हो गया ए सी स्क्वायर, और ये हो गया B C into D C, B C into D C. तो ये आपका सिद्ध हो चुका है जो आपको चाहिए। अब ये मत सोचना कि यहाँ सी बी लिखा है, सी बी या बी सी बात एक ही है, सी डी या डी सी बात एक ही है। क्लियर है? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे। आसान क्वेश्चन था और इंपॉर्टेंट तो है ही सारे क्वेश्चंस, बताने की जरूरत ही नहीं है कि कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं है, सभी क्वेश्चन बराबर के इंपॉर्टेंट है जितने भी क्वेश्चंस आपको अभी करा हैं। तो देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 18। इसमें बोल रहा है समकोण त्रिभुज एबीसी में कोण बी समकोण है। तो एक त्रिभुज बनाएंगे यहाँ पर एबीसी जिसमें आपको कोण बी को समकोण रखना पड़ेगा। तो ये रहा अपना त्रिभुज एबीसी, ए बी सी, और यहाँ पर बी को समकोण रख दिया। आगे क्या बात हो रही है, बी डी ए सी पर लंब है, मतलब ये जो ए सी भुजा है इस पर यहाँ से एक लंब आप खींचेंगे जिसका नाम दोस्त क्या है, बी डी है। तो यहाँ से एक हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया जिसका नाम आ गया कितना, बी डी। आ रही है बातें समझ में? ठीक है। तो हमें सिद्ध करना है ए बी स्क्वायर बराबर A C into A C into A D, A B square बराबर A C into A D, A B square बराबर ए सी इंटू ए डी। ध्यान देंगे कौन कौन सा त्रिभुज इसमें इन्वॉल्व हो रहा है, कौन से दो त्रिभुज को आपको समरूप करना है, तो यहां से पता चलेगा। यहां जो हमें सिद्ध करना है, मैं एक बार यहां पर लिख देता हूं, ए बी स्क्वायर को मैं लिख देता हूं ए बी गुणे ए बी, ए सी गुणे ए डी, मतलब ये चीज आपको सिद्ध करनी है। अब यहां पर एक तो ए बी आ रहा है, मतलब ये वाली साइड आ रही है, दूसरा ए सी आ रहा है, मतलब ये वाली साइड आ रही है, मतलब कहीं ना कहीं ये पूरा का पूरा एक बार आपको बड़े, बड़ा वाला त्रिभुज लेना पड़ेगा। और दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि दूसरा त्रिभुज कौन सा लेना पड़ेगा, एडी वाला। एडी किसमें आ रहा है, एडी आप देख सकते हैं दोस्त इसमें आ रहा है, ये रहा एडी, मतलब कहीं ना कहीं आपको ये छोटा वाला त्रिभुज लेना पड़ेगा। दोनों त्रिभुज दिख गया, एक त्रिभुज है आपका A B C green colour से जो दिख रहा है, और दूसरा ये वाला त्रिभुज है A D B, A D B. तो ये क्लैरिटी होनी चाहिए आप में कि त्रिभुज कौन सा चूज करना है आपको। अगर यही नहीं पता चला कि त्रिभुज लेना कौन सा है तब तो आगे कोई खेल नहीं हो पाएगा। आ रही है बातें समझ में? तो अब हम इसको स्टार्ट करेंगे और लिखेंगे त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज ए डी बी में, ए डी बी में दोनों त्रिभुज में क्या-क्या चीजें बराबर हैं। सबसे पहले देखेंगे तो दोनों में कोण ए आ रहा है, है ना। तो कोण ए बराबर कोण ए, कोण ए बराबर कोण ए क्या होगा, ये 90 अंश प्रत्येक, 90 डिग्री ईच। सभी के सभी 90 90 अंश के कोण हैं ये दोनों। नहीं, ये तो उभयनिष्ठ वाला है, ये तो उभयनिष्ठ वाला है, 90 अंश वाला तो इसके बाद आएगा ना। ये तो उभयनिष्ठ है कि दोनों में कोण ए आ रहा है, तो कोण ए दोनों में उभयनिष्ठ हो जाएगा। चलो ये तो बढ़िया काम है, उभयनिष्ठ कर दिया, ठीक है। इसके बाद यहां देखो छोटे वाले में, छोटे वाले में ए डी बी में ये वाला 90 है और ग्रीन वाले में जब आप देख पाओगे तो ये पूरा का पूरा कोण बी 90 अंश का है। तो लिखेंगे कोण ए बी सी बराबर, बड़े वाले का कोण ए बी सी बराबर है छोटे वाले का कोण A D B, A D B मतलब कि 90 अंश प्रत्येक। तो हमें दोनों ही त्रिभुज के दो दो कोण आपस में बराबर मिल चुके हैं। कहने का मतलब ये है कि ये दोनों कोण, दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप त्रिभुज हो जाएंगे। तो दोनों को लिख देंगे कि त्रिभुज ए बी सी जो है वो समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए डी बी के, ए डी बी के। ये बी पर 90 अंश है, बीच में बी लिखा है, ए डी पर 90 अंश है, बीच में डी लिखा है। ए और ए दोनों आपस में बराबर हैं तो ये सेम पोजीशन पर आ रहे हैं, सब कुछ सही है। तो इसको लिखेंगे डबल ए समरूपता कसौटी, डबल ए समरूपता कसौटी। तो ये क्वेश्चंस तो आसान है। देखो जैसे ही इसमें छोटी-छोटी बातें हैं, कौन सा त्रिभुज लेना है वो देखना है। पहली बात तो ये है कि कौन सा त्रिभुज आपको चूज करना है, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये। फिर ये बातें लिख के कौन सी कसौटी लग रही है। अब प्रूफ क्या करना है, प्रूफ ये करना है तो हम इनके क्या करेंगे, हम इनकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर कर देंगे। मतलब ए बी का यूज हुआ है तो ए बी यहां से पहले दो ले लिया, ए बी यहां से भी पहला दो ले लो, क्या ए डी बराबर। बी सी का यूज नहीं हुआ है तो बी सी को नहीं लेंगे, पहले और लास्ट ए सी का यूज हुआ है तो ले लिया ए सी बटे, और यहां पहले और लास्ट को देखेंगे तो क्या आ जाएगा ए बी। तिर्यक गुणा करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ए बी गुणे ए बी आपका आ जाएगा ए बी स्क्वायर और ए सी गुणे ए डी आ जाएगा ए सी गुणे ए डी। तो क्या यही प्रूव करना था, आप देख सकते हैं क्वेश्चन में बिल्कुल यही प्रूव करना था। तो आसान क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझने की देरी है, इसको समझना भी है और प्रैक्टिस करना है। समझ में तो आ जाएगा जब मैं समझाऊंगा, लेकिन जैसे ही आप खुद से करने बैठेंगे बहुत चांसेज हैं कि आपसे क्वेश्चन ना बने। तो एक दो बार तीन बार करेंगे तो ये क्वेश्चंस अपने आप होने लगेंगे। तो प्रैक्टिस दोस्त इस चैप्टर का बहुत ज़्यादा जरूरी है, मैं बार-बार ये बात आपको बोल रहा हूँ। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और हम बढ़ रहे होंगे आगे।
अब देखते हैं अपना प्रश्न संख्या 19। चित्र में यदि BD लंब है AC पर, BD, BD लंब है AC पर, ठीक है, CE लंब है AB पर, तो सिद्ध कीजिए त्रिभुज AEC। कहाँ है AEC? AEC को पकड़ो, AEC ये वाला त्रिभुज दिख रहा है ग्रीन कलर वाला, इसको हमें समरूप सिद्ध करना है। किसके? ADB के। किसके? ADB के। तो ये रहा आपका ADB, इसके समरूप सिद्ध करना है। देखो रंगीन करने से ना ये क्वेश्चन बड़े आसान बन जाते हैं, है ना, लेकिन जब आप एक ही पेन से करते हैं तो कहीं ना कहीं कंफ्यूज होते हैं। तो प्रैक्टिस करेंगे तो कंफ्यूज नहीं होंगे, वो तो दूसरी बात है। तो देखो यहां देखो, समझो, दोनों में तो आपको दिख रहा है कि ये वाला कोण तो सर दोनों में ही आ रहा है, ग्रीन वाले में भी और येलो वाले में भी, मतलब एक कोण मिल चुका है। दूसरी बात सर, ये वाला यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बन रहा है और इसमें येलो वाले में यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बन रहा है, बात खत्म, मिल गए दो कोण बराबर, लिख दो इनको। तो लिखेंगे त्रिभुज AEC और त्रिभुज ADB में, ADB में, इन दोनों त्रिभुजों की बात कर रहे थे हम। इन दोनों त्रिभुजों में क्या-क्या चीजें बराबर हैं? Angle A equal to angle A common, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, ठीक है, ये दोनों तो उभयनिष्ठ हो जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद से क्या, इसके बाद से है ADB बराबर, ADB दिख रहा है आपको, ढूंढो उसमें ADB बराबर हो जाएगा AEC के, AEC के। क्यों बराबर हुआ ये वाला ADB इस AEC के बराबर क्यों हुआ? क्योंकि 90 अंश प्रत्येक, क्या 90 अंश प्रत्येक, सबके सब 90 90 अंश के कोण हैं, इसीलिए ये आपस में बराबर हो जाएंगे, तो 90 अंश प्रत्येक हो जाएंगे। कहने का मतलब है जो त्रिभुज AEC है वो समरूप हो जाएगा किसके? त्रिभुज ADB के। ADB के कौन सी कसौटी? डबल ए समरूपता कसौटी। ऐसा हो ही नहीं सकता कि डबल ए से आपके एग्जाम में क्वेश्चन ना बने, हमेशा बनता है दोस्त, हमेशा बनता है, है ना। डबल ए समरूपता कसौटी, इसका एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, आसान और बेहतरीन क्वेश्चन था ये। बढ़े आगे और देखें अपना अगला सवाल क्या धमाल मचा रहा है। चित्र में ACB और APQ पहले से ही बता दिया समरूप हैं। ये वाला ACB मतलब इधर वाला और इधर वाला आपस में क्या है, समरूप है। BC का मान है 8 सेंटीमीटर, BC, BC का मान है 8 सेंटीमीटर, PQ का मान है 4 सेंटीमीटर, बी ए का मान है छह दशमलव पांच सेंटीमीटर, ए पी का मान है दो दशमलव आठ, ए पी, ए पी ये वाला दो दशमलव आठ सेंटीमीटर। तो सी ए और ए क्यू की लंबाई, इन दोनों की लंबाई पूछ रहा है, इसकी और इसकी। देखिए जब ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप होंगे तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात बिल्कुल बराबर होगा। तो इनकी संगत भुजाएं लिखें ए सी और ए पी, ए सी बटे ए पी बराबर हो जाएगा दूसरा दूसरा मतलब सेकंड और थर्ड पोजीशन बी सी, और यहां पर क्या है पी क्यू। अब फर्स्ट एंड लास्ट पोजीशन ये और ये, और यहां पर भी ए ये और ये, तो ए बी और यहां पर कितना आ गया ए क्यू। कोई दिक्कत लिखने में? आसान। अब मान पता है, मान रख दो जिसका जो पता है। ए सी जल्दी बताएंगे आठ, ए सी नहीं आठ नहीं है, ए सी नहीं पता है दोस्त, आठ क्यों, ए सी लिख दिया। ए पी, ए पी है दो दशमलव आठ बराबर बी सी आठ, पी क्यू चार बराबर ए बी, ए बी कितना है छह दशमलव पांच और ए क्यू नहीं पता है, निकालना है, लिख दिया। पहले इन दोनों को बराबर करेंगे तो ए सी बटे दो दशमलव आठ बराबर आठ बटे चार दो आ जाएगा, ये दो दशमलव आठ यहाँ चला जाएगा तो ए सी का मान आ जाएगा दो गुणे दो दशमलव आठ मतलब पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर, पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर। क्लियर है बातें, कोई दिक्कत यहां तक नहीं है। अब देखो ये तो निकाल दिया, अब इन दोनों को बराबर करना, इन दोनों को बराबर करो। अब जब इन दोनों को बराबर करेंगे तो छह दशमलव पाँच बटे ए क्यू बराबर कितना, आठ बटे चार, आठ बटे चार मतलब कि दो, ये ए क्यू वहां चला जाएगा, दो यहां आ जाएगा, तो ए क्यू बराबर यहां से आ रहा होगा छह दशमलव पाँच बटे दो मतलब तीन दशमलव दो तीन छः दो पाँच, तीन दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर किसका माना जाएगा, ये ए क्यू का माना जाएगा। बहुत ही आसान, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे हम नेक्स्ट टारगेट की तरफ और देखते हैं हम प्रश्न संख्या 21। तो प्रश्न संख्या 21 में क्या बोल रहा है, निम्न चित्र में एंगल ए सी बी बराबर 90 अंश है। ये वाला कोण 90 डिग्री आपको दिया हुआ है, ठीक है, तथा सी डी परपेंडिकुलर है ए बी के, मतलब ये दोनों भी 90 90 अंश के हैं। जो सी डी है वो ए बी पर लंब है। आ रही है बात समझ में? तो ये आपको सिद्ध करना है। ऐसे में क्या करेंगे, ध्यान से देखो, एक बार छोटा त्रिभुज और एक बार बड़ा त्रिभुज समरूप करेंगे। कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि एक बार आपने ये छोटा वाला त्रिभुज ये ले लिया, ये वाला त्रिभुज ले लिया और पूरा बड़ा वाला त्रिभुज, बड़ा वाला समझ रहे हो, ये ए बी सी, ए बी सी ले लिया पूरा का पूरा, ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक नहीं है। तो इस येलो वाले को इस ग्रीन वाले के समरूप, मतलब एक बार इस छोटे वाले को पूरे बड़े वाले के समरूप करेंगे, एक बार इस छोटे वाले को पूरे बड़े वाले के समरूप करेंगे, आंसर आ जाएगा। कैसे, आइए देखते हैं। लिखेंगे त्रिभुज ए डी सी तथा त्रिभुज ए सी बी में, दोनों त्रिभुज दिख रहे हैं आपको, ठीक है, दिख ही रहे होंगे, मैंने हाईलाइट भी कर दिया यहाँ पर। अब इन दोनों त्रिभुज में जल्दी से बताओ समरूप कैसे होगा। तो एक एक कोण आपको 90-90 अंश के दिख रहे हैं, जैसे ये वाला कोण आपको यहाँ पर 90 अंश का दिख रहा है, तो लिखेंगे एंगल ए डी सी बराबर एंगल ए डी सी, छोटे वाले का जो ए डी सी है ये वाला कोण है बड़े वाले के इस कोण के बराबर है, है ना। तो लिखेंगे बराबर ए सी बी बराबर एंगल ए सी बी। कोई दिक्कत वाली बात, क्यों बराबर हुए? 90 अंश प्रत्येक, 90 डिग्री ईच, 90 अंश प्रत्येक। क्लियर, बात क्लियर है बिल्कुल, ठीक है। अब अभी एक कोण और ढूंढना पड़ेगा ना, तो देखो ये कॉमन आ रहा है, दोनों में आ रहा है, तो लिखेंगे एंगल ए बराबर एंगल ए, एंगल ए बराबर एंगल ए, क्यों? उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, तो ये दोनों उभयनिष्ठ हैं आपस में, ठीक है। देखो एंगल ए दोनों में आ रहा है ना, येलो वाले में भी आ रहा है, ग्रीन वाले में भी आ रहा है, और पूरा का पूरा आ रहा है, पूरा का पूरा आ रहा है दोनों में, मतलब ये दोनों में ही कॉमन है, दोनों में ही उभयनिष्ठ है। तो त्रिभुज ए डी सी जो है वो समरूप किसके हो जाएगा? त्रिभुज ए सी बी के, ए सी बी के समरूप हो जाएगा। डबल ए समरूपता, <clears throat> डबल ए समरूपता कसौटी के माध्यम से, डबल ए समरूपता कसौटी के माध्यम से। क्लियर है, कोई दिक्कत यहां तक? सब कुछ बढ़िया चल रहा है। अब देखो मैंने क्या बोला था, एक बार छोटे को लेंगे और पूरे ग्रीन वाले के पूरे बड़े वाले के समरूप सिद्ध कर देंगे। अब एक बार इस वाले छोटे को लेंगे, मतलब कि कौन से वाले छोटे को, बी डी सी को, बी डी सी को लेंगे और इस पूरे के समरूप सिद्ध कर देंगे, पूरे बड़े वाले के समरूप सिद्ध कर देंगे, बिल्कुल जैसे इसको किया है वैसे ही। तो आओ इसको खेलते हैं। यहां देखो लिखेंगे त्रिभुज बी डी सी और त्रिभुज बी सी ए में, बी सी ए में। अब इसमें ध्यान से देखो तो बी डी सी 90 अंश का है, तो लिखेंगे एंगल बी डी सी बराबर एंगल बी सी ए, दोनों 90 अंश के हैं, B C A 90 degree each, 90 degree प्रत्येक।
इसके बाद हम बात कर रहे होंगे किसका, हाँ इसमें कॉमन कौन सा दिख रहा है आपको, यहां भी बी, यहां भी बी, दोनों में बी आ रहे हैं, तो एंगल बी बराबर एंगल बी क्या है ये, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, तो ये उभयनिष्ठ हो जाएगा, है ना, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक। तो ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो गए, समरूप हो गए, तो लिखेंगे त्रिभुज बी डी सी जो है वो समरूप हो जाएगा त्रिभुज बी सी ए के, समरूप हो जाएगा त्रिभुज बी सी ए के। कौन सी कसौटी से, तो डबल ए समरूपता कसौटी से, डबल ए समरूपता कसौटी के माध्यम से, समरूपता कसौटी के माध्यम से। समझ में आ गई चीजें। तो जब आपने इसको समरूप किया था पहले वाले को, ग्रीन वाले को, जब आपने इसको समरूप किया था तो यहां से संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा। संगत भुजाएं कौन-कौन सी लेनी है जो यहां पर यूज हो रही हैं, एडी यूज हो रहा है तो लिखेंगे एडी बटे, अब यहां का एडी तो यहां का एसी लेना पड़ेगा, एडी बटे एसी बराबर, हाँ दूसरा क्या डीसी यूज हो रहा है, नहीं, यहां पर कहीं सीडी दिख रहा है, नहीं दिख रहा, तो इस सीडी को नहीं लेंगे, फिर पहले और लास्ट को लेंगे, एसी को लेंगे, तो यहां पर ले लिया एसी, यहां पर आपने पहला और लास्ट लिया तो यहां भी पहला और लास्ट एबी ले लेंगे, यहां पर आ जाएगा एबी। जब आप तिर्यक गुणा करेंगे तो एसी गुणे एसी आ जाएगा एसी स्क्वायर बराबर <clears throat> सॉरी एबी गुणे एडी, एबी गुणे एडी, समीकरण संख्या एक बना देंगे। जो काम आपने इसके साथ किया है वही काम आप यहां पर करेंगे, मतलब यहां भी भुजाओं का अनुपात लेंगे, यहां भी दोस्त भुजाओं का हम अनुपात लेंगे। तो बीडी का यूज हो रहा है, बीडी का, हाँ, तो बीडी बटे बीसी, बीडी बटे बीसी बराबर, क्या सीडी का यूज हो रहा है, सीडी नहीं, कहीं सीडी नहीं है तो सीडी को छोड़ दो। अब पहला और लास्ट बीसी, पहला और लास्ट क्या है, बीसी, बीसी का यूज हो रहा है तो पहला लास्ट बीसी ले लिया, यहां पहला लास्ट क्या है, एबी, एबी, यहां भी तिर्यक गुणा जब आप करेंगे बीसी गुणे बीसी, यहां भी तिर्यक गुणा करो बीसी गुणे बीसी, बीसी वर्ग बराबर एबी गुणे बीडी, समीकरण संख्या दो। अब इन्हीं दोनों समीकरणों का यूज करके हमें ये बनाना है, हमें ये बनाना है। तो ये वाला ऊपर आ रहा है बीसी वाला और एसी वाला नीचे, तो मतलब समीकरण दो बटे समीकरण एक करना पड़ेगा हमें। क्या करना पड़ेगा, समीकरण दो डिवाइडेड बाई समीकरण एक।
तो समीकरण दो में बी सी स्क्वायर बटे ए सी स्क्वायर आ जाएगा, बी सी स्क्वायर बटे समीकरण एक का ए सी स्क्वायर। फिर समीकरण दो का ये वाला ए बी गुणे बी डी, ए बी गुणे बी डी बटे इसमें क्या है, ए बी गुणे ए डी, ए बी गुणे ए डी, ए बी से ए बी को उड़ा दो, क्या बच गया, क्या सिद्ध हो चुका है जो सिद्ध करना था हमें। तो दोस्त ये हमारा सिद्ध हो चुका है। तो ऐसे क्वेश्चन पे विशेष ध्यान देना है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपने अगर अटेम्प्ट नहीं किए हैं तो मुश्किल ही कर पाएंगे। तो अटेम्प्ट करेंगे और दो से तीन बार इसकी प्रैक्टिस जरूर कर लेंगे, एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और हम बढ़ रहे होंगे अपने अगले टारगेट पर, अगले क्वेश्चन पर। प्रश्न संख्या 21 की बात होगी अब। चित्र में पी एस बराबर क्यू एम है, ठीक है, पी एस कहाँ है, ये वाला पी एस है, और क्यू एम कहाँ है, ये वाला क्यू एम है, ये दोनों आपस में बराबर हैं। यदि S T parallel to Q R, S T जो है वो क्यू आर के पैरेलल है, जब एस टी क्यू आर के पैरेलल होगा तो हम एक बात लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं कि त्रिभुज पी क्यू आर में एस टी पैरेलल है किसके, क्यू आर के। समझ रहे हो क्या लिखवाना चाह रहा हूं, ये दोनों पैरेलल हैं तो इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना, थेल्स थ्योरम से, थेल्स थ्योरम द्वारा या आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय के अनुसार क्या हो जाएगा, यहां पर एस टी पैरेलल है, ये दोनों आपस में पैरेलल हैं, तो हम लिखेंगे पी एस बटे एस क्यू, पी एस बटे एस क्यू बराबर, उधर बताओ पी टी बटे टी आर, पी टी बटे टी आर, ठीक है। पी एस की जगह क्यू एम रखने का कोई फायदा होगा, क्यू एम बटे एस क्यू बराबर पी टी, चलो अभी छोड़ दो, अभी इसको समीकरण एक बना दो, बाद में देखेंगे आगे। M N parallel to P R, M N कहाँ है, ये रहा एम एन, ये रहा आपका एम एन, और ये किसके पैरेलल है, पी आर के, इसके पैरेलल है, है ना। तो जैसे ही पैरेलल मिले तुरंत हमें थेल्स थ्योरम मतलब कि आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय लगाना है। इसमें लगा दो, किसमें, एम एन पैरेलल टू दिया है हमें, किसके है, पी आर के। तो यहां पे जब समानुपातिकता प्रमेय लगाएंगे तो हो जाएगा क्यू एन बटे ये, क्यू एन बटे एन आर बराबर इधर क्या हो जाएगा, क्यू एम, क्यू एम बटे एम पी, क्यू एम बटे एम पी, समीकरण दो। तो सिद्ध कीजिए कि T N parallel to P Q होगा। हमें सिद्ध क्या करना है, ध्यान से देखेंगे यहाँ पे कि ये जो टी एन है, ये वाला जो टी एन है ये इसके पैरेलल होगा, ये आपको सिद्ध करना है। ये कब सिद्ध होगा, <clears throat> ये कब सिद्ध कर पाएंगे आप कि ये रेड वाले दोनों पैरेलल होंगे, जब आप ये सिद्ध कर दें कि इतना बटे इतना, मतलब पी एन बटे एन क्यू, जब आप ये सिद्ध कर पाएंगे कि आर एन, आर एन बटे एन क्यू बराबर हो जाएगा आर टी बटे टी पी के, जब आप ये सिद्ध कर पाएंगे ना, तभी आप सिद्ध कर पाएंगे कि ये दोनों लाइंस क्या हैं, आपस में पैरेलल हैं। तो ये सिद्ध करने का कोशिश करना है हमें कि आर एन बटे एन क्यू जो है वो आर टी बटे टी पी के क्या है, पैरेलल है। कैसे करेंगे, ध्यान दीजिए, यहां देखेंगे, हाँ यहां तक तो हो गया इन्हीं दोनों समीकरणों का, और इसका यूज करके हमें सब कुछ करना है। ये दो समीकरण आपको दिख रहे होंगे और ये दिख रहा होगा, इन सब का यूज करके भी हमें ये काम करना है। तो थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, देखते हैं कुछ काम बन सकता है। अगर यहाँ पर मैंने क्यू एम लिख दिया पी एस की जगह, चलो यहाँ पे क्यू एम लिख के देखते हैं क्योंकि पी एस क्यू एम के बराबर है, तो यहाँ लिखेंगे क्यू एम बटे एस क्यू बराबर पी टी बटे टी आर। ठीक है, अब इन दोनों समीकरणों से कुछ हो रहा है, क्यू एम, क्यू एम तो मिल रहा है लेकिन कोई फायदा तो नहीं, आर एन चाहिए हमें, आर एन तो यहां से नहीं मिल रहा है। ठीक है, पी क्यू पी एस बराबर क्यू एम है, ये दोनों आपस में बराबर हैं तो इसका तो कोई फायदा ही नहीं मिल रहा है। क्यू एम बटे एस क्यू पी टी बटे टी आर, टी आर मिल गया हमें और पी टी, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया। इसका एक बार रेसिप्रोकल कर देंगे दोस्त, इसका एक बार रेसिप्रोकल उल्टा कर देंगे, उल्टा करो इसे, क्या हो जाएगा एस क्यू बटे क्यू एम बराबर, इसका उल्टा करो टी आर बटे पी टी, है ना। ढूंढनी पड़ती हैं चीजें, ऐसे नहीं मिल जाएगी ना, ढूंढनी पड़ती हैं चीजें। तो देखो यहां पर ये वाली साइड टी आर बटे पी टी और यहां भी देखो टी आर बटे पी टी। जब अच्छा ये तो हमें सिद्ध करना था, एक चीज मिल चुकी है, एक चीज बराबर मिल चुकी है हमें, ठीक है। अब यहां पर इन दोनों को देखो, एस क्यू, एस क्यू मिल रहा है यहाँ पे, नहीं मिल रहा है, क्यू एम, क्यू एम मिल रहा है, क्यू एम मिल रहा है, तो क्यू एम की जगह पी एस तो लिख सकते हैं लेकिन उसका कोई फायदा नहीं होगा, क्यू एम की जगह पी एस नहीं होगा। चलो ठीक है, यहां से कुछ मिल रहा है इसके बराबर, हाँ ये ये बराबर मिल रहा है क्यू एन बटे एन आर, यहाँ भी क्यू एन बटे एन आर है, तो इसको भी हमें रेसिप्रोकल करना पड़ेगा, इसको भी बनाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर आर एन ऊपर है, तो इसका भी रेसिप्रोकल करेंगे दोस्त, आर एन बटे क्यू एन बराबर क्या हो जाएगा एम पी बटे क्यू एम, तो हमने देखा कि दोनों समीकरण का एक एक चीज बराबर हो जाए तो काम बन जाएगा, मतलब किसी भी तरह से हमें इसको और इसको आपस में बराबर करना पड़ेगा। जब आप इसको और इसको आपस में बराबर कर पाएंगे तब आप सीधे सीधे बोल पाएंगे ये चीज़ें बराबर हैं। जब ये चीज़ें बराबर हैं तो हमें ये मिल जाएगा और ये मिल जाएगा, तो ये दोनों लाइंस आपस में पैरेलल हो जाएंगी। ठीक है, तो दिमाग ये लगाना है कि ये एस क्यू बटे क्यू एम और ये एम पी बटे क्यू एम आपस में बराबर कैसे होगा। क्या एस क्यू बटे क्यू एम और यहाँ का एम पी बटे क्यू एम आपस में बराबर कैसे होगा? तो ये चीज़ तो बराबर है, देखो यहाँ पर क्यू एम और यहाँ पर क्यू एम आपस में बराबर है, एस क्यू और एम पी आपस में फंस रहा है, एस क्यू और एम पी, एस क्यू और एम पी ये आपस में फंस रहा है, इसको भी बराबर करेंगे। कैसे बराबर करेंगे ध्यान से देखो। यहां तक क्लियर है चीजें, एक बार मैं रिवाइज करा देता हूं क्योंकि कुछ चीजें आप हो सकता है माइंड से मिसमैच हो गई हो। ध्यान से देखो एक बार फिर से, यहां तक ये दोनों समीकरण तो क्लियर था, बस यहां पर थेल्स थ्योरम लगाया था। इसको मैंने क्या किया, यहां पी एस बटे एस क्यू था, पी एस की जगह पर क्यू एम लिख दिया, पी एस की जगह पर क्यू एम लिख दिया, एस क्यू आ गया और ये पी टी बटे टी आर ऐसे ही लिख दिया और इसका रेसिप्रोकल कर दिया, बस कुछ नहीं किया। यहां भी जो था उसका रेसिप्रोकल कर दिया और कुछ नहीं किया। इन दोनों को ध्यान से अब बॉक्स में बंद कर दो। किन दोनों को? इन दोनों को जो लास्ट में आए हैं इनको एक बॉक्स में अभी थोड़ी देर के लिए बंद कर दो आप, इसको और इसको। अब ध्यान देंगे, अब जो बता रहा हूं उसको ध्यान देंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से। ये जो अपे, अपन को दिया है पी एस बराबर क्यू एम, ये दिया है हमें, ये दिया है। दोनों तरफ अगर मैंने एस एम जोड़ दिया, इधर भी एस एम जोड़ दिया और इधर भी एस एम जोड़ दिया, तो क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा पी एम। कैसे? पी एस और एस एम को जोड़ो, पी एस और एस एम को जोड़ेंगे तो ये पी एम बन जाएगा। इसी प्रकार से जब आप क्यू एम और एस एम को जोड़ेंगे तो ये क्यू एस बन जाएगा। तो हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि पी एम जो है वो क्यू एस के बराबर है। तो ध्यान से अब इसको देखो और इसको देखो, इन दोनों समीकरणों को देखो। यहां पर आप देख पा रहे हैं, हाँ यहां पर आप देख पा रहे हैं कि ये जो क्यू एस है, क्यू एस को मैं लिख सकता हूं पी एम। क्या लिख सकता हूं? पी एम, और नीचे क्या है? क्यू एम। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहां भी हमारे पास आ गया पी एम बट्टे क्यू एम, यहां भी हमारे पास आ गया पी एम बट्टे क्यू एम। तो आपने देखा कि इस समीकरण का एक पक्ष एक पक्ष के बराबर है, मतलब ये दोनों चीजें, ये वाली चीज और ये वाली चीज, ये दोनों भी आपस में बराबर होंगी। मतलब आर एन बट्टे क्यू एन बराबर टी आर बट्टे पी टी। क्या हो जाएगा? आर एन बटे क्यू एन बराबर टी आर बटे पी टी।
तो हमारे पास फाइनली ये रिजल्ट आ चुका है। अब ये रिजल्ट आ चुका है तो आपको क्या मिला, यहां देखो आर एन, आर एन यहां से लेके यहां तक आर एन बटे क्यू एन ये बराबर आर टी बटे पी टी। तो जब भी इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना आ रहा है, कहने का मतलब है ये रेखा और ये रेखा एक दूसरे के क्या हो जाएंगी, समांतर हो जाएंगी, जो हमें सिद्ध करना था। तो आ रही ये बात, कभी-कभी क्वेश्चंस कॉम्प्लिकेटेड आ जाते हैं थोड़े से, तो उसमें आपको ढूंढनी पड़ती हैं चीज़ें। आ रही बात समझ में? उसमें आपको चीज़ें ढूंढनी पड़ेंगी, चीज़ें बनानी पड़ेंगी। ये सब कुछ दोस्त केवल और केवल प्रैक्टिस से ही हो सकता है, ठीक है। तो एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, इसको एक दो बार जरूर ट्राई करेंगे इस वाले क्वेश्चन को। और अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, प्रश्न संख्या तेईस की तरफ। दिए गए चित्र में O P, O Q, O R पर क्रमशः बिंदु ए, बी तथा सी इस प्रकार हैं कि A B parallel to P Q, ये तो ncert का आसान क्वेश्चन है, है ना। A B parallel to P Q है, A B parallel to P Q, ये दोनों पैरेलल हैं आपस में। अब जब ये दोनों पैरेलल हैं तो हम क्या लिखेंगे, त्रिभुज ओ पी क्यू में, त्रिभुज ओ पी क्यू में क्या हो जाएगा, ओ ए बटे ए पी, ओ ए बटे ए पी बराबर, वही थेल्स थ्योरम लगा रहा हूं, थेल्स थ्योरम, ओ ए बटे ए पी बराबर ओ बी बटे बी क्यू, ओ बी बटे बी क्यू। कैसे लिख दिया, थेल्स थ्योरम से, थेल्स प्रमेय के अनुसार, थेल्स प्रमेय के अनुसार ये समीकरण संख्या एक हो गई। मतलब आपका इसका काम हो चुका है, A B parallel P Q का काम हो चुका है। अब पकड़ेंगे B C parallel Q R, अब पकड़ेंगे दोस्त B C parallel Q R को, इन दोनों को, बी सी और क्यू आर को। जब B C parallel Q R को पकड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, यहां पे लिखेंगे त्रिभुज ओ क्यू आर में, ओ क्यू आर में इसमें क्या लिखेंगे, ओ बी बटे बी क्यू, ओ बी बटे बी क्यू बराबर ओ सी बटे सी आर, ओ सी बटे सी आर। ये भी थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से। तो आपके पास दो समीकरण बन गई और दोनों समीकरण को अगर ध्यान से आप देख पा रहे हो तो एक चीज बराबर है ओ बी बटे बी क्यू, ओ बी बटे बी क्यू। तो जब एक चीज बराबर है तो दूसरी चीज भी आपस में क्या होती है, बराबर होती है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं क्या, हम लिख सकते हैं दोस्त यहाँ पर समीकरण एक तथा दो से, एक तथा समीकरण दो से ये दोनों आपस में बराबर, तो इन दोनों को आपस में बराबर कर दो। ओ ए बटे ए पी, ओ ए बटे ए पी बराबर हो जाएगा किसके, ओ सी बटे सी आर के, ओ सी बटे सी आर के। तो आपने क्या सिद्ध कर दिया, एक बार ध्यान से देखेंगे कि आपने ये लिख के क्या सिद्ध कर दिया। ओ ए बटे ए पी, ओ ए, ओ ए, हम्म ठीक है, ओ ए बटे ए पी, ग्रीन तो कलर पहले भी यूज कर चुका हूं मैं, कोई और कलर यूज करता हूं जिससे कि आपको दिखाई अच्छे से दे, है ना। तो हम यूज कर लेते हैं ये वाला कलर, ठीक है। देखिए यहाँ पर ओ ए ये रहा, ओ ए बटे ए पी, यही तो सिद्ध किया है। ओ ए बटे ए पी बराबर ओ सी बटे सी आर, ओ सी बटे सी आर। ऐसा कब पॉसिबल है कि इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना, जब ये दोनों लाइंस आपस में क्या हो, ये दोनों लाइंस जब आपस में पैरेलल होंगी तभी। जब ये दोनों लाइन दोस्त आपस में पैरेलल होंगी, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, तो यहां पर थेल्स थ्योरम के विलोम के अनुसार, या ऐसा लिख सकते हैं, चलो यही लिख लो, थेल्स प्रमेय के विलोम के अनुसार, प्रमेय के विलोम के अनुसार, ये तो अब पता चल गया होगा आप लोगों को कि प्रमेय 6.1 क्या है, प्रमेय 6.2 क्या है। थेल्स प्रमेय के विलोम के अनुसार क्या हो जाएगा, एसी पैरेलल हो जाएगा किसके, पीआर के। यही सिद्ध करना था आपको, एसी पैरेलल हो जाएगा किसके, पीआर के। एक बार ध्यान से समझेंगे, हमने यहां पर सिद्ध किया था कि ये ओ ए बटे ए पी बराबर ओ सी बटे सी आर। ऐसा कब पॉसिबल है, तो ऐसा तब पॉसिबल है जब ये वाला लाइन ए सी पी आर के समांतर हो जाएगा, जो हमें सिद्ध करना था। तो जल्दी से एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे हम आगे और देखेंगे अपना प्रश्न संख्या 24। 24 में बात हो रही है, दिए गए चित्र में रेखाखंड क्यू टी तथा आर एस क्रमशः भुजाओं पी आर तथा पी क्यू पर लंब है, जैसा कि आपको दिख रहा है। क्यू टी ये वाला क्या है, क्यू टी तथा आर एस, क्यू टी तथा आर एस, ये जो क्यू टी है वो इस पर लंब है और जो आर एस है वो इस पर लंब है, इस वाली भुजा पर लंब है। क्लियर है? तो सिद्ध कीजिए, सबसे पहले हमें सिद्ध करना है क्यू टी पी। क्यू टी पी को घेरना जरा, ढूंढो क्यू टी पी कहाँ है। क्यू टी पी, क्यू टी पी मतलब ये वाला, Q T P R S P, R S P, R S P, इसके इन दोनों को आपस में आपको समरूप सिद्ध करना है। बड़ा ही आसान, बड़ा ही आसान सवाल है ये, ध्यान से देखेंगे एक बार। देखो दोनों में कोण P आ रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, दोनों में कोण P आ रहा है, तो लिखेंगे त्रिभुज QTP तथा त्रिभुज RSP में, इन दोनों ही त्रिभुज में क्या आ रहा है, एंगल P, एंगल P बराबर एंगल P, क्यों, उभयनिष्ठ, क्या हो जाएगा ये, उभयनिष्ठ। क्लियर, कोई दिक्कत यहां तक नहीं है। अब दूसरी चीज, दूसरी चीज ढूंढो इसमें, तो आप देख सकते हैं ये वाली भुजा जो जा रही है यहां पर 90 अंश का कोण बना रही है, है ना, इस वाले त्रिभुज की, इस वाले त्रिभुज की भुजा यहां पर 90 अंश और इस वाले त्रिभुज की भुजा यहां पर 90 अंश। तो लिखेंगे angle P T Q, angle P T Q बराबर पी टी क्यू का मतलब ये वाला और इसका ग्रीन वाले का कौन सा, एंगल आर एस पी बराबर है एंगल आर एस पी 90 अंश प्रत्येक। तो दो कोण मिल गया, बस बात खत्म। डबल ए समरूपता कसौटी से ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप हो चुके हैं, तो इनका नाम लिखेंगे त्रिभुज क्यू टी पी समरूप हो जाएगा त्रिभुज आर एस पी के, आर एस पी के कैसे, डबल ए समरूपता कसौटी, डबल ए समरूपता कसौटी के माध्यम से। कोई दिक्कत वाली बात यहां तक नहीं है। तो आगे बढ़ें, अगला इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और इसका अगला पार्ट देखेंगे। ठीक है, तो अगला पार्ट देखते हैं सेम क्वेश्चन का सेकंड पार्ट। इसमें अब आपको सिद्ध करना है P Q into P S बराबर P R into P T. अभी हमने क्या सिद्ध किया था, पहले उसको मैं एक बार लिख देता हूं। अभी हमने किया था सिद्ध क्यू टी पी समरूप है आर एस पी के, और अभी आपको क्या सिद्ध करना है, ये ये चीज हमने ऑलरेडी इसके पार्ट वन में कर लिया। ठीक है, तो यहां से देखो क्या यहां से सिद्ध हो सकता है या कुछ और करना पड़ेगा। क्या पी क्यू, हाँ यहीं से सिद्ध हो जाएगा ये। तो देखो पी क्यू चाहिए, पी क्यू अगर चाहिए तो सबसे आपको फर्स्ट और लास्ट लेना पड़ेगा, पी क्यू बटे यहां भी फर्स्ट और लास्ट पी आर। क्या आपको पी एस चाहिए, पी एस चाहिए तो पी एस लास्ट टू है, तो यहां भी लास्ट टू लेंगे तो टी पी या पी टी बटे यहां पे क्या हो जाएगा पी एस। इन दोनों को तिर्यक गुणा करेंगे तो आपका आंसर शायद आ जाएगा। तो देखो यहां पर जब तिर्यक गुणा करेंगे यहां आएगा P Q into P S बराबर, इन दोनों को जब आप तिर्यक गुणा कर रहे होंगे तो P R into P T, P R into P T, P R into P T.
ठीक है, ये कैसे लिखा, ये सी पी एस टी से लिखा, क्योंकि जब कोई भी दो समरूप त्रिभुज आपस में, जब कोई भी दो त्रिभुज आपस में समरूप होते हैं तो उनकी संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो यहाँ पर वही लिखा है, corresponding part of similar triangle, संगत, संगत पार्ट किसके, समरूप त्रिभुज के बराबर होते हैं, वही लिख दिया और इनको तिर्यक गुणा किया तो ये आ चुका है जो आपको सिद्ध करना था। एक बार इसका भी स्क्रीनशॉट, उसके बाद बढ़ेंगे हम आगे। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम प्रश्न संख्या 26। दिए गए चित्र में यदि जीएफ पैरेलल है बीसी के, जीएफ पैरेलल है बीसी के, जैसे ही इतना देखा हमने इसमें थेल्स थ्योरम डाल दिया। कैसे लिखेंगे, त्रिभुज एबीसी में, त्रिभुज एबीसी में जीएफ पैरेलल है बीसी के, जीएफ पैरेलल है बीसी के, तो लिखेंगे दोस्त थेल्स थ्योरम द्वारा, थेल्स प्रमेय द्वारा, थेल्स प्रमेय द्वारा क्या हो जाएगा, एजी बटे जीबी बराबर ए एफ बटे एफ सी। तो ये लिख लो, एजी बटे जीबी बराबर एजी बटे जीबी बराबर ए एफ बटे एफ सी, ए एफ बटे एफ सी। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे ई एफ पैरेलल है डी सी के, ई एफ जो है, ई एफ जो है वो पैरेलल है, समांतर है किसके, डी सी के। तो इसमें भी वही थेल्स थ्योरम लगाएंगे, और जब इसमें थेल्स थ्योरम लगाएंगे तो मैं डायरेक्ट लिखता हूं, पहले ये लिख दो त्रिभुज ए डी सी में, ए डी सी में, तो ये इसके पैरेलल है, फिर थेल्स थ्योरम लगाएंगे तो आएगा यहां से ए ई बटे ई डी, ए ई बटे ई डी बराबर क्या हो जाएगा, ए एफ बटे एफ सी। ये समीकरण दो हो गया और जो हमने ऊपर बनाया था ये समीकरण एक हो गया। एक और दो को आप अगर ध्यान से देख पा रहे हो तो देख सकते हैं यहाँ पर ये वाला पार्ट आपस में बराबर है, तो ये वाला पार्ट आपस में बराबर है तो ये भी पार्ट आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से इन दोनों पार्ट्स को आपस में बराबर कर दो, कितना आ जाएगा, ए जी बटे जी बी। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आज हमने कर लिए हैं। ए जी बटे जी बी बराबर ए ई बटे ई डी, ए ई बटे ई डी। क्या यही आपको प्रूव करना था? तो ए ई बटे ई डी, अच्छा ए डी प्रूव करना था, ठीक है। तो दोनों तरफ हम प्लस वन करेंगे और अपना आंसर आ रहा होगा।
तो देखो क्या होता है इसमें, अभी हमने जो प्रूव किया वो आ गया अपने पास ए जी बटे जी बी, लेकिन हमें चाहिए क्या कि ए जी बटे ए बी, मतलब हमारे पास जो आया है इतना बटे इतना आया है, लेकिन क्वेश्चन को प्रूव में क्या करना है, इतना बटे पूरा। तो जब भी ऐसा केस बनेगा कि इतना बटे पूरा, तो दोनों तरफ प्लस वन करेंगे, दोनों तरफ दोस्त प्लस वन करेंगे। बचाना किसको है, ए जी को। ए जी को बचाना है तो जिसको बचाना है वो नीचे रहना चाहिए, जिसको बचाना है वो नीचे रहना चाहिए। ए जी और ए ई को बचाना है तो ये दोनों नीचे रहने चाहिए, मतलब इसका रेसिप्रोकल करो, उलट दो इसको, जी बी बटे ए जी बराबर ई डी बटे ए ई, दोनों तरफ प्लस वन कर दो। तो एलसीएम लेके जब आप लिखेंगे तो जी बी धन ए जी बटे ए जी बराबर यहां पर ई डी धन ए ई बटे ए ई। जब आप इन दोनों को जोड़ेंगे, दोनों में जी आ रहा है, गायब कर दो, ए बी बच जाएगा। मतलब कहने का क्या है, जी बी और ए जी, जी बी और ए जी को जब आप जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा आपको, ए बी मिल जाएगा, और नीचे क्या है, ए जी। जब इन दोनों को आप जोड़ेंगे तो ये ए डी आ रहा होगा और नीचे क्या है, ए ई। एक बार इसको फिर से पलट देंगे तो आपके पास आएगा ए जी बटे ए बी। जब आप इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो ए जी बटे ए बी बराबर ए ई बटे ए डी, ए ई बटे ए डी। तो ये आपका प्रूव हो चुका है, ये दोस्त आपका प्रूव हो चुका है, देख सकते हैं ए ई बटे ए डी उधर आ गया और ए जी बटे ए बी इधर आ गया। तो ऐसे छोटी-छोटी ट्रिक्स होती हैं, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स होते हैं जिनको आपको जानना ही पड़ेगा। अगर एक बेहतरीन स्कोर आपको एग्जाम में लाना है तो मेहनत तो दोस्त करनी पड़ेगी, रातों को जगना पड़ेगा, मेहनत पूरी भरपूर होनी चाहिए। आ रही है बातें समझ में? तो इसका एक बार जबरदस्त स्क्रीनशॉट लेंगे और बड़े तो देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 27 की बात करेंगे। तो इस क्वेश्चन में दिया है नीचे दिए गए चित्र में एसी परपेंडिकुलर है बीडी पर, मतलब जो ये एसी दिख रहा है आपको ये लंब है किस पर, बीडी के ऊपर। तो सिद्ध करना है हमें एसीबी जो त्रिभुज आपको दिख रहा होगा वो डीईबी के क्या है, समरूप है। तो आओ देखते हैं एसीबी कहाँ पर है और डीईबी कहाँ पर है। पहले तो एसीबी को ढूंढो, ये वाला एसीबी मतलब इसको समरूप करना है किसके, दूसरे वाले त्रिभुज डीईबी के समरूप करना है। तो डीईबी को भी ढूंढ लेते हैं, ये रहा डीईबी। इन दोनों त्रिभुजों को समरूप करना है, जल्दी से बताओ कैसे होगा। दो कोण को ढूंढो, दोनों कोण को बराबर कर दो, डबल ए समरूपता कसौटी के अनुसार ये दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम लिखेंगे त्रिभुज ए सी बी और त्रिभुज DEB में, क्योंकि इन्हीं दोनों त्रिभुजों की बात कर रहे हैं हम। बातें क्लियर हो रही हैं। तो देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि दोनों में कॉमन कोण, उभयनिष्ठ कोण कौन सा है, तो आप देख सकते हैं ये बी दोनों में आ रहा है, मतलब कि कोण बी बराबर कोण बी, कोण बी बराबर कोण बी, ये उभयनिष्ठ है। ये क्या है दोस्त? यो ये उभयनिष्ठ है, है ना। दूसरा कोण बताएंगे जल्दी से, तो इसको देखो DE जो है वो AB पर परपेंडिकुलर है, ये जो DE है AB पर परपेंडिकुलर है, तो जो येलो वाला त्रिभुज दिख रहा है येलो कलर का, यहाँ पर एक कोण 90 अंश का आपको दिख रहा होगा। कोण का नाम क्या है? DEB। तो जो कोण DEB है ये 90 अंश का दिख रहा है येलो वाले में। रेड वाले त्रिभुज में आप देख पाएंगे तो ये वाला कोण ACB भी 90 अंश का है, मतलब दोनों में एक कोण तो उभयनिष्ठ मिल चुका है और एक एक कोण दोनों का 90 90 अंश का मिल चुका है। तो इसका नाम कितना हो जाएगा? ACB। क्या हो जाएगा इसका नाम? ACB, 90 अंश प्रत्येक। तो इस प्रकार से हमें इन दोनों त्रिभुजों में दो दो कोण आपस में बराबर मिल चुके हैं। कहने का मतलब यह है कि त्रिभुज ACB जो हो जाएगा वो समरूप हो जाएगा किसके दोस्त? त्रिभुज DEB के। कौन सी समरूपता कसौटी लग रही है? तो डबल ए समरूपता कसौटी। तो चीजें आसान है, जरूरत है तो समझने की, है ना। चीजें आसान है, अगर आपने देख लिया समझ लिया तो बस हो चुका है। तो ट्रिप डबल ए समरूपता कसौटी, एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे इसी के सेकंड पार्ट पर। तो ये क्लियर है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो बढ़ेंगे इसी के सेकंड पार्ट पे। एक बार यहां पर क्या सिद्ध किया था यहां लिख लेता हूं, हो सकता है इसका यूज आए अगले वाले पार्ट में, ठीक है। तो अगला पार्ट क्या बोल रहा है देखेंगे ध्यान से। अगला पार्ट ये बोल रहा है कि सिद्ध कर दो ए बी बटे डी बी बराबर सी ए बटे ई डी। ए बी बटे डी बी सॉरी ए बी बटे डी बी बराबर सी ए बटे ई डी। तो इसको हम बड़े ही आराम से सिद्ध कर सकते हैं। कैसे? आपको पता होगा कि जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उनकी संगत भुजाओं का अनुपात आपस में क्या होता है? बराबर होता है। तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात लेंगे। देखो एसी को लेना है या नहीं लेना, तो एसी यहां पर यूज हो रहा है तो एसी को लेंगे। तो एसी के बटे में कितना आ जाएगा? डीई बराबर। अब बीसी को नहीं लेना है क्योंकि यहां पर कहीं भी बीसी नहीं दिख रहा है, तो ये बीसी वाला नहीं लेंगे, ये वाला पार्ट नहीं लेंगे क्योंकि यहां पर कहीं बीसी नहीं दिख रहा है। अब क्या दिख रहा है तो ध्यान से देख पा रहे होंगे आप, तो यहां पर ए बी दिख रहा है, तो ये रहा ए बी, मतलब पहला और आखिरी, तो यहां भी लेंगे पहला और आखिरी, है ना। तो ये तरीका मैंने पहले भी बता रखा है आपको कि कैसे इसको डील करना है। तो यहां लिखेंगे ए बी बटे यहाँ पे क्या आ जाएगा डी बी। तो क्या सिद्ध हो चुका है? बिल्कुल जो हमें चाहिए था वो सिद्ध हो चुका है। आप देख सकते हैं ए बी बटे डी बी और ए सी बटे ई डी। आ रही है बातें समझ में? तो क्या था, पहले पार्ट में तो समरूप सिद्ध करने को दिया था और दूसरे पार्ट में इसी के सी पी एस टी से, मतलब corresponding part of similar triangle, corresponding part of similar triangle C P S T, है ना। नाइन्थ क्लास में सी पी सी टी लिखते हैं, टेंथ क्लास में क्या लिखेंगे दोस्त, जब समरूप त्रिभुज होंगे तो सी पी एस टी। कोई डाउट वाली बात यहां तक नहीं है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना प्रश्न संख्या उनतीस की बात करेंगे। ध्यान से देखेंगे, एक त्रिभुज एबीसी की भुजाएं ए बी, बी सी तथा माध्यिका ए डी। तो एक त्रिभुज बना लेते हैं, इसका नाम है एबीसी, इसका नाम है ए बी सी। इसमें बात हो रही है भुजा ए बी, भुजा बी सी और माध्यिका ए डी, माध्यिका ए डी। एक अन्य त्रिभुज पी क्यू आर की, तो एक दूसरा त्रिभुज भी है हमारे पास जिसका नाम है पी क्यू आर, भुजा P Q Q R, P Q Q R तथा माध्यिका, माध्यिका का नाम है पी एम के समानुपाती है। समानुपाती होने का मतलब क्या है कि इसका ए बी वाले का ए बी सी वाले का ए बी उसके वाले का पी क्यू के समानुपाती है बराबर, फिर इसका बी सी जो है उसके क्यू आर के और बराबर इसका जो आपको माध्यिका ए डी दिख रहा है दूसरे वाली माध्यिका पी एम के समानुपाती है। तो ये सारी बातें मैंने लिख दिया। इतनी बातें क्लियर हैं, यहां तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्लियर है, ठीक है। ये तो हमें दिया है, ये तो हमें गिवन है, ये तो हमें दिया है, दिया है, ठीक है, दिया है, लिख लिया। अब ध्यान से देखो सिद्ध क्या करना है। सिद्ध ये करना है कि ये पूरा त्रिभुज एबीसी इस पूरे त्रिभुज पी क्यू आर के क्या होगा, समानुपाती होगा। अब जो पूछ रहा है आपसे कि एबीसी पी क्यू आर के समानुपाती होगा, इसमें कहीं भी माध्यिका का जिक्र नहीं किया गया है, माध्यिका की बात नहीं है, है ना। एबीसी में कहीं माध्यिका आ रही है क्या? नहीं आ रही है। पी क्यू आर में कहीं उसकी माध्यिका आ रही है क्या? नहीं आ रही है। अगर माध्यिका को थोड़ी देर के लिए भूल जाए, भूल लिया जाए, मतलब भूल जाओ माध्यिका को थोड़ी देर के लिए, बचा क्या, ए बी बटे पी क्यू बराबर बी सी बटे क्यू आर। अगर मैं इसको हाईलाइट करता हूं तो आपके पास माध्यिका को भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, भूल गए, तो हमारे पास है ए बी बटे पी क्यू, ए बी बटे पी क्यू। ncert का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार बोर्ड एग्जाम में आ चुका है, है ना। ए बी बटे पी क्यू बराबर बी सी बटे क्यू आर। मतलब अगर हमें माध्यिका से कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि हमें तो ये करना है, हमें तो ये करना है ना फाइनली, तो हमारे पास केवल और केवल इतनी इंफॉर्मेशन है। अब इतनी इंफॉर्मेशन से क्या कर सकते हैं, तीनों भुजाएं होती तो मजा आ जाता। अच्छा, ये मैंने भुजा गलत लगा दी है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप लोग। ए बी है और बी सी है, यहां पर पी क्यू है और क्यू आर है। हाँ, तो अगर तीसरी भुजा भी हमें पता होती ना कि ए सी बटे पी आर, तब तो मजा आ जाता। मजा क्यों आ जाता? तब हम ट्रिपल एस समरूपता कसौटी से लिख देते, भुजा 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 समरूपता कसौटी से लिख देते कि ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप हैं। लेकिन दिक्कत वाली बात है कि हमारे पास केवल और केवल दो ही भुजाओं का अनुपात है। तो अगर किसी जुगाड़ से, अगर किसी जुगाड़ से मैंने ये सिद्ध कर दिया कि ये वाला कोण इस कोण के बराबर है, ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं, तब तो हो जाएगा, मतलब मजा आ जाएगा कि सर भुजा कोण भुजा हो जाएगा, काम बन जाएगा। तो मतलब अपना फोकस कहाँ होना चाहिए? अपना फोकस ये होना चाहिए कि किस तरह से इन दोनों कोणों को आपस में बराबर किया जाए, है ना, तब काम हो जाएगा। क्योंकि ये तो हमें पता ही है, इन दोनों भुजाओं का अनुपात तो अपने पास है ही, अगर इनके बीच के कोण आपस में बराबर हो गए काम बन जाएगा। तो सारा दिमाग अपना यहां पर लगाना है। आइए देखते हैं कैसे। तो यहां पर मैं बराबर में लिख देता हूं, क्या था, एडी बटे पीएम, तो ये हमें दिया है। अब ध्यान देना, अब ध्यान देना, तो ये तो अगर मैं तीनों भुजाओं को, ये तीनों भुजाएं जो हैं इन सबको हाईलाइट करता हूं, अगर मतलब एडी और पीएम को भी हाईलाइट कर लेता हूं, तो यहां से आपको कौन सा त्रिभुज दिख रहा है, कौन सा त्रिभुज आपको दिखाई दे रहा है, पूरा पूरा बना हुआ, पूरा पूरा बना हुआ येलो कलर से, क्योंकि येलो कलर की भुजाओं से मैंने निरूपित किया है इन तीनों को। येलो कलर से कौन कौन सा त्रिभुज, तो आपको दिख रहा होगा सर ये वाला पार्ट हमें पूरा पूरा दिखाई दे रहा है, इसमें ये वाला और इसमें ये वाला। अच्छा, अगर किसी जुगाड़ से मैंने इन दोनों त्रिभुज को समरूप कर दिया आपस में, कर दूंगा मैं, ठीक है, कैसे करूंगा बात की बात है। अगर मैंने ऐसा कर दिया तो क्या मैं सीपीएसटी से ये लिख सकता हूं कि ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा? तो यही करते हैं, यही करते हैं, इन दोनों त्रिभुजों को आपस में समरूप करते हैं, ठीक है। तो हम लिखेंगे त्रिभुज, त्रिभुज का नाम बताएंगे ए बी डी तथा त्रिभुज, दूसरे त्रिभुज का नाम पी क्यू एम में, पी क्यू एम में। ncert प्रश्नावली 6.3 क्वेश्चन नंबर 12, यही सवाल है, है ना, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त। और इसी के जैसा क्वेश्चन नंबर 14 भी है अपना, तो याद रखना दोनों ही सवाल इंपॉर्टेंट हैं। यहां देखो, तो जो त्रिभुज बन रहा है इन तीनों भुजाओं से, उन्हीं त्रिभुजों को आपको ले लेना है और इन दोनों को आपस में समरूप कर देना है इसी की हेल्प से। तो इसमें कौन कौन सी भुजाएं यूज हो रही हैं, ये ए बी बटे पी क्यू पूरा का पूरा यूज हो रहा है, अब अगर बात मैं करता हूं BC बटे क्यू आर, तो BC तो इतना बड़ा है, पूरा का पूरा BC नहीं यूज हो रहा है, लेकिन हमें पता है कि D इसकी माध्यिका है। तो BC को मैं क्या लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं दो बार BD, ये और ये बराबर हैं, तो पूरे BC को मैं लिख सकता हूं कि इसका डबल करने पे पूरा BC मिल जाएगा, मतलब दो बार BD। और यहां पर इसी प्रकार से आप QM को, QR को क्या लिख सकते हैं, दो बार QM, दो बार QM। तो जहां भी BC दिख रहा है वहां पे दो बार BD लिख दो, और जहां पर QR दिख रहा है वहां पर दो बार QM लिख दो। इसकी जरूरत पूरी पूरी है, AD, AD पूरा आ रहा है, PM भी पूरा आ रहा है, तो इनको ऐसे ही इनको दोस्त ऐसे ही कॉपी कर लेंगे, दो से दो को उड़ा देंगे। क्लियर है बातें? तो अपने पास क्या बचा एक बार लिख के देखो, ए बी बटे पी क्यू, क्या तीनों भुजाओं का अनुपात आ चुका है? जो तीनों भुजाएं हमें चाहिए, जो मैंने हाईलाइट किया है triangle, जो मैंने triangle हाईलाइट किया है, जो तीनों भुजाएं हमें चाहिए, क्या वो मिल चुका है? इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना बराबर ए डी बटे पी एम, पूरा का पूरा मिल चुका। मतलब ये दोनों त्रिभुज, त्रिभुज ए बी डी समरूप हो जाएगा त्रिभुज पी क्यू एम के, त्रिभुज पी क्यू एम के। कौन सी कसौटी? ट्रिपल एस, ट्रिपल एस समरूपता कसौटी के माध्यम से। अब जब ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप हैं तो इनके संगत कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो इनके संगत कोण को पकड़ो और आपस में बराबर कर दो। हमें बस इसी कोण को बराबर करना था, तो हम लिखेंगे एंगल बी बराबर एंगल क्यू। कैसे? सी पी एस टी। जब किसी भी संगत पार्ट को, जब किसी भी करस्पॉन्डिंग पार्ट को आप बराबर करते हैं तो क्या लिखना पड़ता है, सी पी एस टी। क्लियर है बात? ठीक है, बस अपना काम हो चुका है। अब लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी, जिसको हमें समरूप करना था। अब यहां पर पहुंचे हम, मतलब ये जितनी, जितना काम किया गया है बस ये करने के लिए किया गया है कि एंगल बी को एंगल क्यू के बराबर कर दो। आ रही है बातें समझ में? अब त्रिभुज ए बी सी मतलब पूरा का पूरा ए बी सी और पूरा का पूरा पी क्यू आर में, और त्रिभुज पी क्यू आर में, ठीक है। अब दोनों त्रिभुजों में क्या होगा, ए बी बटे पी क्यू, ए बी बटे पी क्यू, देखो दिया है, इतना पार्ट ले लो, ये तो दिया ही है। ए बी बटे पी क्यू बराबर बी सी बटे क्यू आर, ये क्या है, दिया है, ये तो दिया है।
इसको समीकरण एक बना लेंगे, जो एंगल बी बराबर एंगल क्यू लिखा था, यहां लिखेंगे एंगल बी बराबर एंगल क्यू, समीकरण एक से, समीकरण एक से। तो देखो हमने क्या सिद्ध कर दिया, हमने क्या सिद्ध किया है अभी कि ए बी बटे पी क्यू बराबर है बी सी बटे क्यू आर के, और इनके बीच के कोण भी आपस में बराबर है। मतलब कि त्रिभुज ए बी सी जो हो गया वो समरूप हो गया त्रिभुज पी क्यू आर के। कौन सा समरूपता लग रहा है? साइड एंगल साइड समरूपता कसौटी, साइड एंगल साइड समरूपता कसौटी। तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो इसको जरूर ट्राई करेंगे। ncert में भी 12 नंबर का क्वेश्चन है ये, तो 12, 14, 6.3 प्रश्नावली सबको ट्राई करेंगे। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसका और बढ़ेंगे हम अपने प्रश्न संख्या 30 पर। प्रश्न संख्या 30 पर, 30 बोल रहा है लंबाई 6 मीटर वाले एक ऊर्ध्वाधर स्तंभ की भूमि पर छाया की लंबाई 4 मीटर है। ठीक है, एक ऊर्ध्वाधर स्तंभ है 6 मीटर का, भूमि पर इसकी छाया की लंबाई है 4 मीटर। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया बात है, अच्छी बात है। जबकि उसी समय एक मीनार की छाया, एक मीनार है 28 मीटर का, इसी समय एक मीनार है 28 मीटर का और उसकी छाया जो है वो, अच्छा छाया की लंबाई 28 मीटर है, एक मीनार है, उसकी हाइट नहीं पता है। सेम टाइम की बात हो रही है, सेम टाइम की बात हो रही है, तो ये एक मीनार है जिसकी छाया 28 मीटर है, ये एक स्तंभ है जिसकी छाया 4 मीटर है, तो इस मीनार की ऊंचाई बतानी है आपको। ठीक है, तो हम इससे मिला देंगे, जो सूर्य की किरण यहाँ से यहाँ कहीं सूर्य होगा एक ही जगह पे, और इससे इसको मिला देंगे। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, देखो सूर्य एक ही जगह पे होगा, मतलब ये जमीन के साथ सूर्य का एंगल, ये ग्राउंड है नीचे, ये ग्राउंड है, जमीन के साथ सूर्य का एंगल बराबर होगा, तो जो जमीन के साथ सूर्य का एंगल यहाँ पर बन रहा होगा, सूर्य जो कोण जमीन के साथ यहाँ पर बना रहा होगा वही कोण यहाँ पर बना रहा होगा। तो मतलब ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं, ये दोनों कोण आपस में 90 90 अंश के हैं, ये भी 90 अंश का और ये भी 90 अंश का। तो आपने देखा कि ये जो त्रिभुज ए बी सी है वो त्रिभुज पी क्यू आर के समरूप है। क्यों है समरूप? क्योंकि इसके दो कोण इसके दो कोण के बराबर आ गए हैं, 90 90 और ये बराबर इसके। अब जब बराबर आ गए हैं, समरूप हो गए हैं, तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। मतलब कि h बटे छह, एच बटे छह बराबर अट्ठाईस बटे चार बराबर अट्ठाईस बटे चार, चार सत्ते अट्ठाईस, छह उधर जाके गुणा हो जाएगा, तो h का मान आ गया छह सत्ते बयालीस मीटर। मतलब स्तंभ मीनार की ऊंचाई, मीनार की ऊंचाई कितनी आ जाएगी, बयालीस मीटर। स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ेंगे।
ठीक है, तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। सी डी और जी एच क्रमशः एंगल ए सी बी और एंगल ई जी एफ के ऐसे समद्विभाजक हैं कि बिंदु डी और एच क्रमशः ए बी सी और ई एफ जी की भुजाओं ए बी और, तो जो भी लिखा है जब फिगर बनाएंगे तभी पता चलेगा, है ना। आओ फिगर बनाते हैं। दो त्रिभुज की बात कर रहा है, एक तो ए बी सी है, तो इस त्रिभुज का नाम दे दिया ए बी सी, और दूसरा त्रिभुज है एफ ई जी, दूसरा त्रिभुज है अपने पास एफ ई जी। ठीक है, सी डी और जी एच क्रमशः ए सी बी, ए सी बी को पकड़ो, ए सी बी का समद्विभाजक कोण समद्विभाजक है, इसका नाम क्या है, सी डी। ठीक है, मतलब ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा। ठीक है, यहां तक क्लियर है। E F E G F का भी एक समद्विभाजक जी एच है, जी एच है, तो इसका कोण समद्विभाजक बनाएंगे जी एच, मतलब ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा। ठीक है, यहां तक का काम हो चुका है। बिंदु डी और एच क्रमशः इतना की भुजाओं पर स्थित है। ठीक है, और ये भी दिया हुआ है कि जो ए बी सी है वो एफ ई जी के समरूप है। ये पूरा का पूरा ए बी सी पूरा का पूरा एफ ई जी के समरूप है, समरूप है। तो ये, ये हमें सिद्ध करना है तीन पॉइंट। ठीक है, सबसे पहली बात है सी डी बटे जी एच। सी डी कौन से त्रिभुज में आ रहा है, सी डी बटे जी एच, तो सी डी ये रहा, जी एच ये रहा, ठीक है, ए सी बटे एफ जी, ए सी ये रहा और एफ जी ये रहा। कहने का मतलब कौन कौन से त्रिभुज को हमें समरूप करना पड़ेगा ये सिद्ध करने के लिए, तो ये दोनों त्रिभुज को, इस त्रिभुज को और इस त्रिभुज को हमें कहीं ना कहीं समरूप करना पड़ेगा। इन दोनों त्रिभुजों को समरूप करते हैं तो लिखेंगे त्रिभुज ए डी सी तथा त्रिभुज एफ एच जी में, एफ एच जी में, ठीक है, इन दोनों को समरूप करेंगे, उसके बाद हम सी पी एस टी से ये लिख देंगे, बात खत्म। तो इन दोनों को समरूप कैसे करेंगे आइए देखते हैं। तो यहां पर देखो, ध्यान से देखेंगे, हम्म, ये दोनों तो पहले से समरूप है, तो यहां से कुछ चीजें लेंगे, मतलब इसका एंगल ए जो है वो एंगल एफ के बराबर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि ये दोनों समरूप हैं, एक ही जगह पर एफ आ रहा है, तो एंगल ए बराबर एंगल एफ हो जाएगा। ये बात क्लियर है इसके सीपीएसटी से, ठीक है। और, और क्या क्या मिल जाएगा, और हमें ये वाली भुजा से तो कोई मतलब नहीं है, ये वाला कोण, हाँ ये वाला कोण भी ले सकते हैं, तो डबल ए से बड़े ही आराम से हो जाएगा ये। कैसे, ध्यान से देखो, तो जैसे मैंने बताया कि एंगल ए बराबर एंगल एफ हो जाएगा, इसी प्रकार से दोस्त एंगल सी बराबर क्या हो जाएगा, एंगल जी, एंगल सी बराबर एंगल जी। लेकिन हमें एंगल सी और एंगल जी पूरा पूरा नहीं चाहिए, पूरा पूरा नहीं चाहिए, हमें तो बस आधा चाहिए, हमें तो बस आधा एंगल सी चाहिए, आधा एंगल जी चाहिए। तो दोनों तरफ आधा कर देंगे, दोनों तरफ आधा कर देंगे, कर दिया आधा। अब आधे सी को क्या लिख सकता हूं मैं, ये वाला जो हमें चाहिए ए सी डी, आधे सी को लिख दिया A C D, A C D, और आधे जी को क्या लिख दिया, एफ जी एच। क्या लिख दिया दोस्त, एफ जी एच। इन दोनों लाइन को देखो, दो कोण आपको बराबर मिल चुके हैं, तो डबल ए समरूपता कसौटी के माध्यम से ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप हो चुके हैं। कौन कौन से त्रिभुज, त्रिभुज A D C, A D C समरूप हो गया त्रिभुज एफ एच जी के। कौन सी समरूपता कसौटी, डबल ए, डबल ए समरूपता कसौटी। आ रही है बात समझ में? अब देखो जब ये दोनों समरूप हो गए तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होना चाहिए। ऐसा करने पे ये सिद्ध हो जाएगा। तो हमें सी डी चाहिए, सी डी को ढूंढो, ये लास्ट के दो, तो यहाँ सी डी मिल गया बटे ये लास्ट के दो जी एच। तो यहाँ से सी डी को लिया तो यहाँ जी एच लेना पड़ेगा। और क्या है, ए सी, ए सी मतलब पहला और आखिरी, तो यहाँ ए सी ले लिया, तो यहाँ पहला और आखिरी क्या है, एफ जी, एफ जी। तो इस प्रकार से हमारा पहला पार्ट प्रूव हो चुका है, पहला पार्ट जो था हमारा प्रूव हो चुका है, देख सकते हैं आप। क्लियर हो रही हैं चीजें, एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। दूसरी बात डीसीबी, तो डीसीबी को आप लोग खुद से करेंगे, जैसे मैंने इसको बताया ऊपर वाले पार्ट को, इसी प्रकार से मैं हिंट दे देता हूं। देखो जब नीचे वाले इन दोनों को आपस में आप समरूप सिद्ध करेंगे सेकंड पार्ट में, तो क्या हो जाएगा, ये वाला कोण इसके बराबर हो जाएगा और ये पूरा पूरे के बराबर, तो ये वाला आधा इस आधे के बराबर हो जाएगा। और जो इसका थर्ड पार्ट है डीसीए और एचजीएफ हमने ऑलरेडी यहां पर कर दिया है समरूप सिद्ध। क्लियर है? तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से और बढ़ेंगे हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, प्रश्न संख्या 32 की तरफ। सिद्ध कीजिए यदि एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे त्रिभुज के कोण के बराबर हो तथा इन कोणों को अंतर्विष्ट करने वाली भुजाएं समानुपाती हो तो दोनों त्रिभुज समरूप होंगे। ये एक प्रमेय है अपनी ncert का, है ना। कौन सा प्रमेय है? तो ये वाला एक कोण है एस ए एस, ये तीसरा है, मतलब प्रमेय संख्या 6.5, प्रमेय संख्या 6.5 है ncert का, इसको हमें सिद्ध करना है। तो ठीक है, ये आप लोग खुद से सिद्ध करेंगे क्योंकि इसको मैंने ऑलरेडी क्लास में सिद्ध करवा दिया है। तो अगर खुद से नहीं आता है तो मेरी क्लास देखेंगे, वहां पर मैंने जहां पर प्रमेय 6.3, 6.4 और 6.5 सिद्ध करवाया है, वहां पर इस क्वेश्चन को करवाया गया है, तो वहां से आप इसको कर लेंगे। आइए 33 करते हैं। चित्र में यदि ए बी परपेंडिकुलर बी सी और डी ई परपेंडिकुलर ए सी, तो सिद्ध करना है कि ये दोनों त्रिभुज समरूप हैं। कौन कौन से? ए बी सी, मतलब ये पूरा का पूरा, देखो सब आसान है, सब में एक ही नियम लगता है, है ना। तो जितना मैंने पढ़ा दिया है ना आपको त्रिभुज में, उतना अगर कर लिया, या आज की क्लास में जितना करा दिया इतना भी कर लिया, और इसके साथ साथ प्रमेय को सिद्ध करना सीख लिया, बस काम तमाम। इतने में दोस्त आपका एक भी क्वेश्चन एग्जामिनर कहीं से भी क्वेश्चन दे दे, कुछ भी दे दे, आप हर एक क्वेश्चन को बहुत बढ़िया से कर पाएंगे। लेकिन इस पर आपको शानदार बेहतरीन जबरदस्त प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, है ना। तो बोल रहा है कि एबीसी को एईडी के समरूप सिद्ध करना, एईडी के समरूप सिद्ध करना इसके, ठीक है, इसमें कोई बड़ी बात थोड़ी ना अपने अपने लिए। दोनों में कॉमन क्या आ रहा है? दोनों में आपको एंगल ए एंगल ए बराबर दिख रहा है, तो दोनों में एंगल ए बराबर एंगल ए आ गया, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ। और इसी प्रकार से दोनों में आपको 90 अंश का कोण दिख रहा होगा, 90 अंश का कोण दिख रहा होगा दोस्त, ये वाला कोण यहाँ 90 अंश का, ये यहाँ पर, तो लिखेंगे एंगल ए ई डी बराबर एंगल ए बी सी 90 अंश प्रत्येक, 90 अंश प्रत्येक, 90 डिग्री ईच, 90 अंश प्रत्येक। दो कोण मिल गया, डबल ए से क्या हो गया, ये डबल ए से क्या हो गया, सिमिलर हो गया, समरूप हो गया। बस इतना ही आसान है, मतलब कुछ मुश्किल नहीं है। तो ये most important questions थे, इनको बहुत बेहतरीन तरीके से आपको प्रैक्टिस करना होगा। इसको प्रैक्टिस कर लिया तो त्रिभुज का कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाएगा, आप उसको बहुत बेहतरीन तरीके से डील कर पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही था। एक छोटी और ज़रूरी बात आपके लिए, जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, और ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में उपलब्ध हैं। यहाँ पर cbse बोर्ड के साथ साथ अदर स्टेट बोर्ड्स भी कवर किए जाते हैं, जिसमें Delhi board, bihar board, UP, mb और राजस्थान बोर्ड है। इसके साथ वैदिक maths क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेज अवेलेबल हैं। आप हमें other social media networks Facebook, Insta, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप पे फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और साथ ही अपनी बेहतरीन तैयारी करने के लिए आप ग्रैब करेंगे ई नोट्स और ई बुक्स, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो दोस्त आज के लिए इतना ही था, अपना ध्यान रखेंगे, ज़बरदस्त maths की प्रैक्टिस चलती रहनी चाहिए। Thank you so much.